Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 1st of May 2022. तो गाइस आज है तारीख 1 मई 2022 और है संडे। देखेंगे आज के The Hindu complete Newspaper को। The Hindu complete Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav Education. As you can see guys, आप लोग को ये वाला चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो, अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को Pdf link के नाम से एक लिंक मिल जाएगा। जैसे आप लोग उस पर क्लिक करोगे ये चैनल ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आप लोगों को डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है गाविलगढ़ हिल्स को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड। अच्छे से मैप में देखना, देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि यूपीएससी प्रीवियस ईयर साल 2016 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर यहाँ पर हम लोग एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन के अंदर क्या मेंशन किया गया है, जो मोंटेग चेल्म्सफोर्ड प्रपोजल्स थे या आखिरकार किस चीज़ से रिलेटेड थे। Option A social reforms, option B educational reforms, option C reforms in police administration या फिर ऑप्शन डी कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स। तो इसका सही आंसर आप सभी लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। अदरवाइज़ आपको इस प्रकार से आंसर नहीं मिलता है तो कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन मैं आपके साथ करूँगा। तो चलो शुरुआत करते हैं। फिलहाल तो आज के फ्रंट पेज पर कोई भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं देखने को मिलेगा जिसको हम लोग एग्जाम से रिलेट कर पाएँ। एक आर्टिकल यह है, यहाँ से काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन निकल कर आती है, लेकिन इसको मैं आगे कवर करूँगा। बिल्कुल एक सिमिलर आर्टिकल आगे भी कवर किया गया है, तो इसकी जो इन्फॉर्मेशन जो भी होगी वो सब आगे मैं आपके साथ डिस्कस कर लूँगा। फिलहाल तो अभी चलते हैं हम लोग अपने इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। नाउ अगले पेज पे सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल आता है ये वाला, आज का आर्टिकल ऑफ द डे। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर जिसको हम लोग एग्जाम से रिलेट कर पाएंगे। देखो यहाँ पे मेंशन किया गया है तेलंगाना के अंदर जो 900 राइस मिल हैं, इसमें से 600 राइस मिल के अंदर ब्लेंडिंग मशीन्स को इंस्टॉल किया जा रहा है। ये ब्लेंडिंग मशीन क्या करेंगी, ये वहाँ के चावल के अंदर फोर्टिफिकेशन करेंगी। तो राइस फोर्टिफिकेशन का काम किया जाएगा। राइस फोर्टिफिकेशन का मतलब होता है छोटे-छोटे जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं उनको चावल के अंदर अलग से ऐड किया जाएगा। रिसेंटली बहुत ज़्यादा विवाद हुआ है Tamil Nadu के अंदर, आपको याद होगा, है ना, इसी राइस फोर्टिफिकेशन को लेकर या फिर पारबोल्ड राइस को लेकर। तो क्या है ना, तेलंगाना के अंदर यही जो पारबोल्ड राइस है उसी के अंदर ये फोर्टिफिकेशन करने वाले हैं। ये पारबोल्ड राइस क्या है, फोर्टिफिकेशन क्या है, ये सारी बातें मैं आप लोगों को कवर करवाऊंगा, डोंट वरी। अभी फिलहाल मैं आप लोगों को आर्टिकल का ओवरव्यू दे रहा हूँ कि आखिरकार क्या-क्या चर्चा की जा रही है।
देखो मुद्दा यहाँ पर ये बोला गया, जो फूड कॉरपोरेशन ऑफ India है जो कि यहाँ पे इनसे चावल गेहूं को खरीदता है, फिर उसके बाद यहाँ पर इस एफसीआई के माध्यम से हम लोगों को पीडीएस सिस्टम यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, जो राशन वाला चावल जो गेहूं मिलता है वो सब हमारे घर तक पहुँचता है। अब एफसीआई ने रिसेंटली क्या किया, तेलंगाना से और के कुछ स्टेट से जो कि पारबॉइल्ड राइस को उगा रहे थे, ठीक है, इनको मना कर दिया कि हम लोग आपसे पारबॉइल्ड राइस नहीं खरीदेंगे। क्यों? क्योंकि हम लोग जब राशन में देते हैं पारबॉइल्ड राइस तो वो लोग नहीं परचेज करते हैं, ठीक है, कस्टमर यहाँ पर इसको पसंद नहीं करते हैं, इस वजह से हम आपसे पारबॉइल्ड राइस नहीं खरीदेंगे। और ख़ास बात यह है कि तेलंगाना के अंदर, तमिलनाडु के अंदर अगर हम लोग बात करें तो सबसे ज़्यादा पारबॉइल्ड राइस की ही ग्रोथ होती है, ठीक है, पारबॉइल्ड राइस ही यहाँ पे उगाया जाता है। तो इसी चक्कर में आज के टाइम पर ये चीज़ें बदलनी पड़ रही हैं। आप लोग देख पाओगे इस पारबॉइल्ड राइस के अंदर राइस फोर्टिफिकेशन करना पड़ रहा है, अलग से यहाँ पर फोर्टिफिकेशन यहाँ पे ऐड किया जाएगा, अलग से माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को ऐड किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो फूड कॉरपोरेशन ऑफ India है वो यहाँ पे इसको परचेज करेगा। तो ये यहाँ पे बताया गया। क्लियर हुआ। अभी फ़िलहाल मैं आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ कि कैसे कैसे काम करेगा, क्योंकि फिर उसके बाद यहाँ तक की इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दी, उसके बाद यही बताया गया कि राइस फोर्टिफिकेशन क्या होता है, पारबॉइल्ड राइस क्या होता है, वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है। चलो एक एक करके डिस्कस करते हैं। तो रिसेंट डेज में मैंने आर्टिकल कवर किया था, आपको याद होगा इंडियन एक्सप्रेस के अंदर इसके ऊपर एडिटोरियल और एक्सप्लेन सेक्शन पर ऑलरेडी कवरेज मिल चुका है। तो पहले मैंने आपको पढ़ा रखा है, दैट इज़ वाई मैं आप लोग को आराम से जो पीपीटीज क्रिएट करी हुई है वहाँ से हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पारबॉइल्ड राइस क्या होता है पहले हम लोग इसको समझते हैं। तो यहाँ पे आप देख पाओगे इंडियन एक्सप्रेस के अंदर रिसेंटली आर्टिकल आया था। मुद्दा क्या उठा था? मुद्दा ये उठा था कि जो तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर हैं और साथ साथ यहाँ पर मेंबर्स हैं कैबिनेट के, इन्होंने प्रोटेस्ट किया, इन्होंने सरकार के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट किया और बोला कि भाई एक यूनिफॉर्म पैडी प्रोक्योरमेंट पॉलिसी आनी चाहिए। इसका मतलब, इसका मतलब यह है कि देखो सरकार क्या करती है, इन स्टेट से इन अनाज को खरीदती है, फिर उसके बाद यहाँ पर राशन के थ्रू वो जो अनाज है वो आ जाता है कस्टमर्स के पास में। बट मैं आप लोगों को बता दूँ कि होता क्या है, यहाँ पर अलग-अलग राज्यों से अलग-अलग क्वांटिटी के अंदर ख़रीदा जाता है। तो तेलंगाना से यहाँ पे ख़रीदने को मना कर दिया। क्यों? तेलंगाना के अंदर मैंने आपको बताया ना पारबॉइल्ड राइस की ग्रोथ की जाती है, पारबॉइल्ड राइस उगाया जाता है। ये वाला जो राइस जो ये है पारबॉइल्ड राइस, ठीक है, ये क्या होता है, इसमें क्यों यहाँ पे कमियाँ निकालने, वो सारी बातें आगे आगे मैं आपको बताऊँगा। तो पारबॉइल्ड राइस को सरकार ने खरीदने से मना कर दिया। अब यहाँ पे ये लोग बोलते हैं देखो ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप दूसरे स्टेट से चावल खरीद रहे हो, हमारे स्टेट से चावल नहीं खरीद रहे हो, तो ये यहाँ पर एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ देखने को मिलेगी। इसी वजह से तेलंगाना के सीएम ने मांग करी कि भाई एक यूनिफॉर्म पैडी प्रोक्योरमेंट पॉलिसी होनी चाहिए कि मतलब सभी राज्यों से आप एक साथ, मतलब जैसे होता है ना यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में आपको पता होगा, तो सभी लोगों से बिल्कुल समान रूप में आप लोग यहाँ पर इस अनाज को परचेज़ करो, ठीक है, ये यहाँ पर मैंशन किया गया। तो ये मुद्दा निकल कर आ रहा था। अब डिस्कस करते हैं पारबॉइल्ड राइस क्या होता है। देखो इसका जो डिक्शनरी के अंदर मीनिंग है वो यहाँ पर पार्टली कुक्ड बाय बॉइलिंग, इसका मतलब क्या है कि मतलब उबला हुआ चावल। तो आप कहोगे उबाल दिया जाता है, हाँ बिल्कुल आधा उबाल दिया जाता है। इस चावल को जैसे ही उगाया गया उसके बाद यहाँ पर इसको आधा उबाल दिया जाता है, ठीक है, इसी वजह से इसको हम लोग बोलते हैं पारबॉइल्ड राइस, या फिर आप कह सकते हो पार्शली बॉइल्ड राइस, ठीक है।
अब बात करें, ये जो पार बॉइलिंग है राइस के अंदर, ये कोई नई प्रैक्टिस नहीं है, बहुत लंबे समय पहले से एंशिएंट टाइम से इसको हम लोग फॉलो करते हुए आ रहे हैं, तो बहुत लंबे समय से इसका यूज़ हो रहा है, ठीक है। अब पारबॉइल्ड राइस ये कोई भी स्पेसिफिक डेफिनेशन आपको फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के अंदर नहीं देखने को मिलती है, बट मैं आपको बताता हूँ आखिरकार ये राइस होता क्या है। सबसे पहली चीज़ आपको ये ध्यान रखना है कि इसको कैसे प्रिपेयर करते हैं, ये मैं आपको बताता हूँ, एक एक करके सुनते हुए चलना। पारबॉइल्ड राइस को हम लोग प्रिपेयर करते हैं जैसे कि हमने अपनी फसल उगाई, फसल उगाने के बाद हम लोगों ने यहाँ पे किया धान बनाया, ठीक है। एक सेकेंड मैं आपको दिखाता हूँ। इस प्रकार से यहाँ पर हमारे पास ये पैडी आ जाएगा, इसमें से राइस को हम लोग अलग करते हैं, है ना। इस पैडी में से चावल को अलग किया जाता है। अब जब इस पैडी में से हम लोग चावल को अलग करते हैं तो अलग करते वक्त काफ़ी सारे चावल टूट जाते हैं, छोटे-छोटे हो जाते हैं, ब्रोकन राइस जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है। अब पारबॉइल्ड राइस के अंदर क्या होता है, वो धान समेत यहाँ पर क्या हुआ, जो पैडी है, पैडी को साफ़ कर देंगे अच्छे से, पानी में भिगोएंगे आठ घंटे तक, उसके बाद उसको सुखाया जाएगा, बीस मिनट तक उसके अंदर भाप लगाई जाएगी, फिर उसको गर्म किया जाएगा, हीट टेम्परेचर बढ़ाया जाएगा, फिर उसके बाद यहाँ पर सूर्य की गर्मी में दो से चार घंटे तक उसको सुखाया जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर प्रॉपरली उसके जो भी मॉइस्चरनेस है वो यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। तो मतलब पहले हम लोगों ने उसको बॉईल कर लिया, फिर उसको सुखा दिया। अब बॉईल करके सुखा दिया है, इसी को हम लोग बोलते हैं पारबॉइल्ड राइस, ठीक है। ये पूरा का पूरा प्रोसेस होता है पार बॉइलिंग के अंदर। क्लियर हुआ? अब क्वेश्चन ये है इससे फ़ायदा क्या होगा, तो देखो अभी फ़ायदे के ऊपर आएंगे, बट यहाँ पे अभी पूरा का पूरा पहले प्रोसेस समझ लो। जो बातें मैंने आप लोग को बताई यहाँ पर, वो आप लोग अगर लिखना चाहो तो इस प्रकार से लिख सकते हो कि कैसे कैसे हम लोग यहाँ पर पार बॉइलिंग करते हैं किसी भी राइस की। क्लियर हुआ? फिर उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख पाओगे मेंशन किया गया, क्या सभी जो राइस वैरायटीज़ होती हैं, क्या सभी चावल के साथ में पार बॉइलिंग की जा सकती है? तो जनरली यहाँ पर मेंशन किया गया हाँ भाई सभी वैरायटीज़ के साथ किया जा सकता है, लेकिन आपको ध्यान ये रखना है जो एरोमेटिक वैरायटीज़ होती हैं जिसमें यहाँ पर काफ़ी खुशबू आती है, उसको हम लोग यहाँ पे पार बॉयल नहीं कर सकते हैं या फिर नहीं करना चाहिए, अदरवाइज़ यहाँ पर उसकी जो खुशबू है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है इस बॉइलिंग के दौरान। अब होगा क्या, जब इसकी बॉइलिंग कर दी गई, इससे जो चावल है वो और ज़्यादा टफ हो जाएगा और ज़्यादा हार्ड हो जाएगा। तो जब टफ होने के बाद, हार्ड होने के बाद जब हम लोग इसमें से अलग करेंगे तो वो चावल टूटेगा नहीं, ठीक है। इसी को हम लोग बोलते हैं पार बॉइलिंग। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर जो राइस है वो नहीं टूटता, आराम से एकदम प्योर राइस निकल कर आता है इसमें से। फिर उसके बाद यहाँ पे मेंशन किया गया इसकी न्यूट्रिएंट वैल्यू भी इंक्रीज़ हो जाती है। देन उसके बाद यहाँ पर मेंशन किया गया कि इसमें कीड़े वगैरह नहीं लगते हैं, ये सारे फ़ायदे देखने को मिलते हैं पार बॉइलिंग के। उसके बाद कुछ नुकसान भी हैं इसके अंदर। नुकसान के अंदर सबसे पहला नुकसान यहाँ पर यह है, राइस कुछ ज़्यादा डार्कर हो जाता है, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होता है कि उल-, मतलब कि, अ, जो स्मेल है वो काफ़ी बुरी स्मेल आने लगती है। होता नहीं है यहाँ पर कुछ भी हम लोग क्रॉप रख देते हैं या फिर, अ, एग्जाम्पल अगर हम लोग ब्लैक चना को रख देते हैं काफ़ी लंबे तक समय तक पानी के अंदर, ठीक है, तो उसमें से बदबू आने लगती है। तो इस प्रकार की चीज़ें भी यहाँ पर चावल के साथ में देखने को मिल जाती हैं। उसके बाद एक सबसे बड़ा इसका डिसएडवांटेज यह है कि पार बॉइलिंग करने के लिए आपको एक बड़ा प्लांट सेटअप करना पड़ेगा, ठीक है, इन्वेस्टमेंट चाहिए, थोड़ा सा यहाँ पर ये कॉस्टली पड़ जाता है, ठीक है, तो ये इसके डिसएडवांटेजेस हो गए। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे पार बॉइलिंग क्या है। अब देखो यूपीएससी ने क्रॉप्स को लेकर काफ़ी बार क्वेश्चन पूछे हैं, तो पार बॉइलिंग के बारे में भी आप लोग ध्यान से पढ़ते हुए चलना, ठीक है। क्रॉप्स के ऊपर सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर एक यूपीएससी ने ये पूछा था 2019 के अंदर में। क्वेश्चन के अंदर बोला गया with reference to the cultivation of kharif crops in India, जो हम लोग खारिफ क्रॉप्स की ग्रोथ करते हैं भारत के अंदर में, और 2019 के अकॉर्डिंग इसको सॉल्व करना है। तो 2019 में जब पूछा गया तो इन्होंने पिछले पाँच साल के डेटा को लेकर ये क्वेश्चन पूछा था कि पिछले पाँच सालों में सबसे ज़्यादा क्रॉप्स की फसल किस किस की हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर ये पूरा चार्ट लगा रखा है, इसको आप लोग देख सकते हो एक बार, ये मैं आपको पीडीएफ में प्रोवाइड करवा दूंगा। मैं आपको दिखा रहा हूँ कि यहाँ क्रॉप्स को लेकर कैसे क्वेश्चन बन जाते हैं। उसके बाद आप देख पाओगे यहाँ पर डायरेक्टली क्वेश्चन बना हुआ है कि भाई 2013 के अंदर क्वेश्चन पूछा था, यहाँ पे आपको नाम दिए गए हैं कॉटन, ग्राउंडनट, राइस, वीट, और पूछा गया इनमें से कौन सी खारिफ क्रॉप्स है, ठीक है। तो खारिफ क्रॉप के अंदर आप लोग यहाँ पर बहुत आराम से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। जैसे कि खारिफ क्रॉप में जब हम बात करते हैं तो हमारा यहाँ पे राइस भी आता है, उसके बाद यहाँ पे बाजरा, मेज़, तूर, मूंग, कॉटन, जूट, ये सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है। तो जो वीट है यहाँ पर, ये वीट जो है ये हमारा खारिफ क्रॉप नहीं है, ये जो वीट है ये हमारी राबी क्रॉप है, दैट इज़ मैं यहाँ पर इसको आप लोग एक्सक्लूड कर सकते हो। जो ये यहाँ पर तीन वाला जो स्टेटमेंट है या फिर जो थर्ड नंबर वाला ऑप्शन है आपको तीनों जगह पर देखने को मिलेगा, तो ये गलत है, यहाँ पर आप लोग देख पाओगे। उसके बाद एक चीज़ और, सॉरी ये फोर्थ वाला नंबर है, मैंने थर्ड वाला बता दिया है, ये फोर्थ नंबर है, ठीक है। तो आप लोग देख देख सकते हो। तो इसका करेक्ट आंसर वन टू थ्री हो जाएगा। ये हमारी खारिफ क्रॉप्स आपको देखने को मिल जाती हैं। ये वाला जो पिक्चर है खारिफ, राबी और जैद क्रॉप्स को लेकर, ये वाला पिक्चर ही मैंने प्रोवाइड करवा रखा है, इसको भी पीडीएफ में मैं डाल दूंगा, आप लोग यहाँ से एक बार चेकआउट कर लेना, ठीक है। इसमें सारी क्रॉप्स के नाम लिखे हुए हैं, राबी क्रॉप्स कौन कौन सी हैं, खारिफ क्रॉप्स कौन कौन सी हैं और जैद क्रॉप्स कौन कौन सी आपको देखने को मिल जाती है। क्लियर हुआ? तो इस प्रकार से क्वेश्चन बन जाते हैं। तो हमने अभी इस पूरे आर्टिकल का पार्ट वन समझा है। पार्ट वन मतलब पारबॉइल्ड राइस क्या होता है, इंपॉर्टेंट था, इस वजह से हमने कवर किया। अब पार्ट टू पर आते हैं। पार्ट टू यह है कि इसी राइस के अंदर फोर्टिफिकेशन को कर रहा है तेलंगाना। क्यों कर रहा है? क्योंकि सरकार खरीद नहीं रही है। सरकार ने बोला भाई पारबॉइल्ड राइस हम लोग लेकर आते हैं, हमारे पास ऑलरेडी दो साल का स्टॉक पड़ा हुआ है एफसीआई के पास में, हम लोग क्या करेंगे इतना, फिर और ख़रीद लेंगे, वो स्टॉक और बढ़ता रहेगा, लोग नहीं खरीद रहे हैं हमसे, तो हम लोग क्या करें, तो आप यहाँ पर अपने मेथड को बदल दो, उसके बाद हम लोग परचेज़ करेंगे। ये यहाँ पर सरकार का कहना है। तो मेथड के अंदर चेंज किया जा रहा है कि भाई इसके अंदर फोर्टिफिकेशन कर दिया जाएगा। अब फोर्टिफिकेशन का मतलब क्या था इसको समझते हैं। देखो फोर्टिफिकेशन का मुद्दा भी रिसेंटली काफ़ी चर्चा में आया था। फोर्टिफिकेशन का मतलब यहाँ पर होता है जानबूझकर जो एसेंशियल माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उसको बढ़ा देना।
मान लो एक सिंपल सा चावल है, उस सिंपल से चावल के अंदर हमने एक्स्ट्रा माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को ऐड कर दिया अलग से, इसी को हम लोग बोलते हैं फोर्टिफिकेशन, ठीक है। अब इससे क्या होगा, चावल का जो न्यूट्रिशनल क्वालिटी है वो और ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, चावल और ज़्यादा बेहतर हो जाएगा, पोषण भरपूर हो जाएगा, आपकी हेल्थ के लिए और ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। ये यहाँ पर इसके फ़ायदे देखने को मिलते हैं। तो फोर्टिफिकेशन की डेफिनेशन क्या है? फोर्टिफिकेशन एक प्रैक्टिस है जहाँ पर डेलिबरेटली यानी जानबूझकर हम लोग क्या करते हैं, एसेंशियल माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की यानी विटामिन मिनरल जो हैं वो एक्स्ट्रा ऐड कर देते हैं चावल के अंदर, ताकि उसकी न्यूट्रिशनल क्वालिटी को हम लोग इम्प्रूव कर सकें। सिंपल हुआ। आगे बात करते हैं। अब फूड फोर्टिफिकेशन के भी अलग-अलग प्रकार होते हैं। एक होता है कमर्शियल और इंडस्ट्रियल फोर्टिफिकेशन, ठीक है, उसके बाद दूसरा होता है बायो फोर्टिफिकेशन और तीसरा होता है होम फोर्टिफिकेशन। अब आपको ध्यान देना है जो पहला और तीसरा वाला है ये दोनों काफ़ी सिमिलर हैं। कमर्शियल इंडस्ट्रियल फोर्टिफिकेशन और होम फोर्टिफिकेशन ये सिमिलर हैं। होता क्या है, ऊपर हम लोग किसमें, गेहूं में, आटे में, कॉर्न मिल के अंदर जो भी एक्स्ट्रा ऐड चीज़ कर रहे हैं वो ऐड कर लेते हैं आराम से, ठीक है। तो यहाँ पर इंडस्ट्री के अंदर ये सारा काम हो जाता है। दूसरा यहाँ पे जो होम फोर्टिफिकेशन है ये आप घर में आराम से कर सकते हो। मान लो जैसे कि आ, कोई हम लोग सामान, कोई ये फिर हम लोग फूड को कंज्यूम कर रहे हैं और उस फूड के अंदर हमने अलग से विटामिन ऐड कर लिया, विटामिन D को ऐड कर दिया, ठीक है, विटामिन D की ड्रॉप्स ऐड कर ली, तो क्या होगा, वो फोर्टिफिकेशन हो गया, आपने उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू और ज़्यादा बढ़ा दी है। विटामिन D एक ऐसा विटामिन है जिसकी कमी 90% लोगों के अंदर देखने को मिलती है करंट टाइम पर, ठीक है। इनफैक्ट 90% से भी ज़्यादा लोगों के अंदर विटामिन D की डेफिशिएंसी देखने को मिलती है। तो क्या किया, घर पे यहाँ पर इसके ड्रॉप्स ऐड कर दिए, उससे क्या हो गया, न्यूट्रिशनल वैल्यू इंक्रीज हो गई। इसी को फोर्टिफिकेशन बोलते हैं। तो दो, पहला और तीसरा बहुत सिंपल प्रोसेस है। जो सेकंड वाला है ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ब्रीडिंग करवाते हैं क्रॉप्स की। तो जो बायो फोर्टिफिकेशन है उसमें ये होता है, हमने यहाँ पर दो फसलें उठाई, ठीक है, दो हमने प्लांट्स को उठा लिया जो कि लो लेवल के न्यूट्रिएंट्स को प्रोड्यूस कर रहे थे, दोनों की ब्रीडिंग करवाई है। दोनों की ब्रीडिंग करवाने के बाद में हम लोगों को एक हाई लेवल न्यूट्रिएंट का प्लांट मिलता है, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं बायो फोर्टिफिकेशन। क्लियर हुआ। अब क्वेश्चन ये है कि सर चावल की बात कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर, देखो जो फोर्टिफिकेशन है ये हम लोग किसी भी फूड के अंदर कर सकते हैं, लेकिन करेंटली हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, चावल के बारे में। तो राइस के अंदर फोर्टिफिकेशन कैसे किया जाता है ये हम लोग को बता दो। देखो राइस के अंदर फोर्टिफिकेशन करने के लिए अलग-अलग टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें कोटिंग, डस्टिंग और एक्सट्रूजन भी आता है। तो कोटिंग, डस्टिंग बहुत आराम से यहाँ पर ऊपर से कर ली जाती है, लेकिन एक्सट्रूजन का प्रोसेस जो होता है वो काफ़ी हद तक कॉम्प्लेक्स होता है। लेकिन जो एक्सट्रूजन वाला है यही सबसे कॉमन है, इसी का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे आप कह सकते हो ये एक बेस्ट टेक्नोलॉजी मानी जाती है India के अंदर में एक्सट्रूजन वाली। तो इसी का हम लोग इस्तेमाल करते हैं चावल के अंदर न्यूट्रिशनल क्वालिटी को इंक्रीज़ करने के लिए। तो एक्सट्रूजन के अंदर होता क्या है, चलो इसको समझते हैं। ये वाला पिक्चर आप लोग देखते हुए चलो, ठीक है।
इसको थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ ताकि हम लोग अच्छे से समझ पाएँ। सबसे पहली बात, हमने क्या लिए, टुकड़े वाले राइस ले लिए, ठीक है, यानी कि चावल ले लिए जो कि टूटे फूटे हैं, ब्रोकन राइस हैं, ठीक है। अब उनको हमने पीस दिया, उस चावल का आटा बना दिया। उस चावल के आटे को हमने यहाँ पर पानी के साथ मिक्स कर दिया, उसमें पानी डाल दिया और पानी के साथ साथ हमने उसके अंदर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो भी विटामिन मिनरल्स ऐड करने थे वो भी हमने उसके अंदर ऐड कर दिए, ठीक है। पाउडर की फॉर्म में वो भी ऐड कर दिए। तो मतलब चावल का आटा बना दिया, पाउडर की फॉर्म में विटामिन मिनरल्स डाल दिए और उसके बाद यहाँ पर उसमें पानी डाल दिया, उसका मिक्सचर बना दिया। मिक्स करने के बाद यहाँ पर हमने एक्सट्रूजन मशीन में डाला। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे ये हीट होता है। हीट होने के बाद में यहाँ पर प्रॉपरली इस प्रकार से जो काम है ये प्रॉपर यहाँ पे गर्म होने के बाद में एक शेप में आकर यहाँ पे आपको इस प्रकार से ये कर्नल राइस मिलता है। तो फोर्टिफिकेशन के बाद में आपको जो राइस मिलता है वो कुछ इस प्रकार से आपको ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ये वाला राइस मिल जाता है। तो इसको हम लोग यहाँ पर क्या बोलते हैं, इसको हम लोग यहाँ पर बोलते हैं एक्सट्रूजन का प्रोसेस, ठीक है। क्लियर हुआ? चलो आगे बढ़ते हैं। ये यहाँ पे आपको क्लियर हो चुका है। तो एक्सट्रूजन टेक्नोलॉजी कैसे वर्क करती है मैंने आपको बता दिया, ये सारा प्रोसेस यहाँ पर लिखा हुआ है कि कैसे कैसे हम लोग काम करते हैं। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट, इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि सर हम लोगों को फोर्टिफिकेशन की ज़रूरत क्यों है, जब सिंपल राइस है तो उसका यूज़ क्यों नहीं कर सकते हैं, है ना। तो क्यों आवश्यकता पड़ गई फोर्टिफिकेशन की? तो यहाँ पर एक अच्छा क्वेश्चन है। देखो अब इसको सुनो, इसका आंसर। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर क्या है कि भारत के अंदर मालन्यूट्रिशन जो है वो विमेन एंड चिल्ड्रन दोनों के अंदर बहुत ज़्यादा है। मतलब यहाँ पर महिलाएं और बच्चों के अंदर मालन्यूट्रिशन यानी कि जो कुपोषण है वो बहुत ज़्यादा हाई लेवल पर देखने को मिल जाएगा कि मतलब उनको एक अच्छा खाना, एक न्यूट्रिशनल फूड नहीं मिल पा रहा है, है ना। तो इसी चक्कर में क्या होगा, हम लोग ये राइस फोर्टिफिकेशन कर देंगे, इसके अंदर विटामिन्स और न्यूट्रिएंट्स ऐड हैं, मिनरल्स ऐड हैं, तो ये यहाँ पर इनको दे दिया जाएगा। इससे यहाँ पर इनकी न्यूट्रिशनल स्टेटस जो है वो इम्प्रूव होगा। दूसरा यहाँ पर पॉइंट ये है, अगर हम लोग फूड मिनिस्ट्री के अकॉर्डिंग बात करें तो हमारे देश में हर दूसरी जो महिला है वो एनीमिया सफ़र कर रही है। मतलब कि एनीमिया से सफ़र करना कि उनके बॉडी के अंदर आयरन की काफ़ी कमी है, ब्लड की काफ़ी कमी यहाँ पर देखने को मिल जाती है, तो वो चीज़ें यहाँ पर इम्प्रूव होंगी। तीसरा पॉइंट यहाँ पर जो फोर्टिफिकेशन ऑफ फूड है ये एक अच्छा मेथड है, एक सूटेबल मेथड है। हम आराम से क्या कर सकते हैं, माल न्यूट्रिशन है जो कुपोषण है उससे लड़ सकते हैं इसके थ्रू। क्लियर हुआ। और उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर बोलता है राइस यहाँ पर देखो एक ऐसा खाना है, एक ऐसा फूड है जिसको सभी लोग यहाँ पर कंज्यूम कर रहे हैं। इनफैक्ट मेंशन यहाँ पर किया किया गया India के अंदर हर एक व्यक्ति, यहाँ पे हर एक व्यक्ति की बात की गई है, वो लगभग मंथ के अंदर 6.8 केजी यहाँ पे राइस को कंज्यूम कर लेता है, ठीक है। तो राइस फोर्टिफिकेशन करना एक इजी प्रोसेस रहेगा, इसके माध्यम से हम लोग क्या कर सकते हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स ऐड कर सकते हैं लोगों के डाइट के अंदर में। क्लियर हुआ? तो ये हो गया हमारा फोर्टिफिकेशन। अब क्वेश्चन होगा क्या इसके अंदर कोई चेंज आ जाता है, मतलब कि जो सिंपल राइस है और फोर्टिफाइड राइस है इसको बनाने के बाद या फिर कोई बदलाव बदलाव आता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, बनाने से पहले भी सिमिलर लगता है और बनाने के बाद भी यहाँ पर ये सिमिलर ही रहता है। क्लियर हुआ? बाकी India के अंदर कितनी कैपेसिटी है फोर्टिफिकेशन की वो यहाँ पे मेंशन किया गया है, कुछ खास बातें नहीं है। एक चीज़ और यहाँ पे लिख सकते हो अपने नोट्स के अंदर, फोर्टिफिकेशन के एडवांटेजेस क्या क्या होते हैं।
फ़ायदे क्या क्या होते हैं? सबसे पहला फ़ायदा आप लोग खुद यहाँ पे दिमाग में ला चुके होंगे ये सारी बातें कि भाई हेल्थ इंप्रूव हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे न्यूट्रिशनल जो है वो इंक्रीज़ हो जाएंगे, तो ऑब्वियस सी बात है उससे हेल्थ इंप्रूव होती हुई नज़र आएगी। प्लस यहाँ पे टेस्ट में कोई बदलाव नहीं आने वाला, न्यूट्रिशन वैल्यू इंक्रीज़ होगी और इकॉनमी पर्सपेक्टिव से भी काफ़ी इफेक्टिव ये यहाँ पर प्रोसेस देखने को मिलेगा। काफ़ी मतलब कि इसके अंदर कोई भी इतना इंक्रीमेंट या फिर इतना प्राइस बढ़ता नहीं है, बढ़ेगा भी तो एक दो परसेंट से इंक्रीज़ होगा, अदरवाइज़ यहाँ पर फ़ायदेमंद रहने वाला है। लेकिन अब आप कहोगे क्या सिर्फ फ़ायदे ही फ़ायदे हैं? नहीं, देखो क्या होता है कि हर चीज़ के दोनों चीज़ें हैं, फ़ायदा भी है और नुकसान भी है। तो राइस फोर्टिफिकेशन के कुछ नुकसान यानी प्रॉब्लम्स भी देखने को मिलेंगी। सबसे पहली चीज़, हम लोग नेचर के अगेंस्ट में काम कर रहे हैं, जो नेचुरली यहाँ पर चीज़ हम लोग को मिल रही है, जो प्रकृति ने हम लोग को दे रखा है, जिसके अंदर अलग से विटामिन्स मिनरल्स ऐड हैं, उसकी बात अलग है। लेकिन यहाँ पे जब अलग से हम लोग यहाँ पर आर्टिफिशियल तरीके से काम कर रहे हैं तो ये नेचर के अगेंस्ट में हो जाता है, ये यहाँ पर मेंशन किया गया, क्लियर हुआ। उसके बाद दूसरा यहाँ पर अब नेचर के अगेंस्ट में है तो इसी वजह से जो इसकी बायो अवेलेबिलिटी है वो थोड़ी सी कम हो जाती है। मतलब कि आपने ये चावल खा लिया तो इससे यहाँ पर क्या होगा, इसका जो कंजम्पशन रेट है वो काफ़ी कम रहेगा। अगर मान लो कोई दूसरी चीज़ है जो कि यहाँ पर मतलब प्रकृति तौर से उसके अंदर विटामिन न्यूट्रिएंट्स ऐड हैं, अगर आप वो खाओगे तो वो सारे न्यूट्रिएंट्स विटामिन्स आपके बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब हो पाएंगे। लेकिन यहाँ पे जो ये अलग से किया गया है, नेचर के अगेंस्ट में आर्टिफिशियल तरीके से काम किया गया है, तो इसमें क्या होता है, बॉडी प्रॉपरली सारे न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है, ये यहाँ पे मेंशन किया गया। उसके बाद फोर्टिफिकेशन की एक सबसे बड़ी दिक्कत ये आती है कि मान लो यहाँ पर कोई व्यक्ति है जो कि जिनका ट्रीटमेंट वगैरह चल रहा है, ठीक है, जो कि पहले से काफ़ी सारी दवाइयाँ वगैरह खा रहे हैं, तो उनको यहाँ पर ये नहीं खाना चाहिए, ठीक है। ये जो फोर्टिफाइड फूड हो गया या सप्लीमेंट्स हो गया, ये कहीं ना कहीं उनके लिए एक रिस्की सा सिचुएशन क्रिएट कर देता है। क्लियर हुआ? तो ये हमने फोर्टिफिकेशन के बारे में जान लिया, सारी इन्फॉर्मेशन मतलब 360 डिग्री आर्टिकल आपका कवर हो चुका है, प्रीलिम्स मेंस पर्सपेक्टिव से सब कुछ यहाँ पर कवर हो गया, क्या फ़ायदे नुकसान फीचर वगैरह क्यों ज़रूरत है, सब कुछ। ओके, नाउ इसी बात पे वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट कर देना, एक सपोर्ट चाहिए होता है तो वीडियो पर जो लाइक का बटन है उसको दबा दो और साथ ही साथ यहाँ पर इसी प्रकार सपोर्ट कर सकते हो। बाकी आप लोग, आप लोगों से जो क्वेश्चन पूछा गया वीडियो के स्टार्टिंग में, उस क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हो। ओके, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स के अंदर पार्टिसिपेट भी किया करो। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल पर। हालांकि आर्टिकल काफ़ी लंबा हो चुका है, लेकिन कोई बात नहीं, काफ़ी कुछ हमने सीखा है, ठीक है। देखो डिस्कशन इंपॉर्टेंट है कि हाँ भाई हम लोग हर तरीके से उसको कवर करेंगे, कैसे इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो आर्टिकल को ऊपर से पढ़ना वो इनफ नहीं रहेगा, उसकी डिटेलिंग में जाना ही यहाँ पर इनफ रहेगा, क्योंकि यूपीएससी काफ़ी डिटेलिंग से यहाँ पे क्वेश्चन पूछता हुआ नज़र आता है। अगला आर्टिकल आप देख पाओगे, ये भी एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। यहाँ पे फॉरेस्ट फायर के बारे में चर्चा की गई है। हिमाचल प्रदेश के अंदर हमने देखा काफ़ी सारे जंगलों के अंदर आग लगी है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर इस पूरे आर्टिकल को लेकर भी मैं आपका पूरा का पूरा कॉन्टेंट तैयार करके दे दूंगा, ठीक है। अभी यहाँ पे मेंशन करें तो देखो हुआ क्या है, रिसेंट डेज के अंदर टेम्परेचर इंक्रीज हुआ है।
हीट वेव हम लोग को देखने को मिला है। इसी टेम्परेचर इंक्रीमेंट की वजह से काफ़ी ज़्यादा सारी जगह पर सूखा पड़ा हुआ है, जंगलों के अंदर सूखा पड़ा और जंगलों के अंदर सूखे पड़ने के साथ साथ जंगलों के अंदर आग भी लगती हुई नज़र आई है। हिमाचल प्रदेश के अंदर बहुत सारे फॉरेस्ट के अंदर हमने देखा है इस प्रकार के इंसिडेंट देखने को मिले हैं, ठीक है। और यहाँ पे हमने देखा पहले भी हिमाचल प्रदेश के अंदर काफ़ी सारी जगह पर इस प्रकार से आग लगती हुई नज़र आई है, खासकर जंगलों के अंदर, ठीक है। तो इसके पीछे का कारण यही बताया गया, टेम्परेचर बढ़ रहा है, ड्राई वेदर है, यही यहाँ पर एक मेजर कारण है। दूसरा कारण ये भी है भाई ह्यूमन की एक्टिविटीज़, यानी मानव के थ्रू भी कुछ ऐसे काम किए जा रहे हैं जिसकी वजह से जो फॉरेस्ट फायर हैं वो हमारे कंट्री भर में लगातार बढ़ रहे हैं। इनफैक्ट दुनिया भर में बढ़ रहे हैं, मैं तो कहूँगा। ब्राज़ील के अंदर आप लोगों ने देखा है कि जो अमेजन फॉरेस्ट हैं, दुनिया के सबसे बड़े जंगल, ठीक है, वहाँ पर भी क्या हो रहा है, वहाँ की सरकार ने काफ़ी सारे जंगल बर्बाद करे हैं। तो इस प्रकार की चीज़ें भी की जा रही हैं, तो दुनिया भर में फॉरेस्ट फायर के इंसिडेंट्स आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे हम लोग स्पेसिफिकली India के बारे में बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे मेंशन किया गया गवर्नमेंट डेटा के अकॉर्डिंग बात करें तो 28 अप्रैल तक लगभग 719 इंसिडेंट देखने को मिले हैं फॉरेस्ट फायर के, ठीक है, जिसने काफ़ी सारी ज़मीन बर्बाद करी है। शिमला, चंबा, बिलासपुर, ठीक है, धर्मशाला, हमीरपुर, ये सारी जगह के अंदर, ये सारी जगह के नाम दिए, नाम भी दिए गए हैं। ये इंपॉर्टेंट नहीं है बट मैं आप लोग को बता रहा हूँ कि यहाँ कितना ज़्यादा ये इंसिडेंट देखने को मिला है। 2018-19 की बात करें तो यहाँ पे आप देख पाओगे लगभग 2544 इंसिडेंट देखने को मिले थे ये जंगल के अंदर आग लगने वाले। उसके बाद 2019-20 के अंदर भी यहाँ पर ये 1500 के आसपास से, तो आप लोग कह सकते हो ढाई हज़ार, डेढ़ हज़ार के आसपास इंसिडेंट्स निकल रहे हैं। इतनी इतनी बार फायर इंस्टांसेस हम लोगों को देखने को मिल रहे हैं कंट्री के अंदर में। उसके पीछे का सबसे बड़ा रीज़न सिर्फ और सिर्फ दो रीज़न, क्लाइमेट चेंज जो आज की आज, आज के टाइम पर देखने को मिल रहा है, लगातार पोल्यूशन इंक्रीज़ हो रहा है, गर्मी बढ़ रही है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, उसकी वजह से सूखा पड़ रहा है और उसकी वजह से आग लगती हुई नजर आ रही है। दूसरा यहाँ पर ह्यूमन एक्टिविटी, आप देख पाओगे जो पोल्यूशन बढ़ रहा है उसके पीछे के कारण भी ह्यूमन यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। दूसरा यहाँ पर ह्यूमन की एक्टिविटीज़ कुछ इस प्रकार की हैं ही, यहाँ पे सिगरेट पी ली और वो यहाँ पर आधी सिगरेट जल रही है, उसको फेंक दिया गया, उससे यहाँ पर फिर वो आग लगती हुई चली जाती है। ऐसे भी काफ़ी सारे जो है हम लोग इंसिडेंट्स को देखा है, ठीक है। तो ये यहाँ पर चीज़ें मेंशन की जा रही हैं। चलो ये तो हुआ आर्टिकल समाप्त हमारा कि भाई हाँ फॉरेस्ट फायर क्या है। तो इस आर्टिकल से कुछ निचोड़ निकला कि हाँ भाई इतना पता है कि यहाँ फॉरेस्ट फायर के इंसिडेंट देखने को मिल रहे हैं, लेकिन अगर इसके पीछे का पूरा प्रॉपर आंसर राइटिंग हो जाए तो, तो बिल्कुल सही है, हमारा तो पूरा आर्टिकल तैयार हो जाएगा। हाँ बिल्कुल ऐसे ही चलो करते हैं। फॉरेस्ट फायर के पीछे के कारण क्या क्या देखने को मिलते हैं, इसको सबसे पहले देखो। सबसे पहली बात यहाँ पे फॉरेस्ट फायर के पीछे कारण जैसे मैंने आपको बताया, एक तो नेचुरली आपको देखने को मिलेगा, दूसरा यहाँ पर ह्यूमन एक्टिविटीज़ देखने को मिलेंगी। इनफैक्ट ह्यूमन एक्टिविटीज़ के अंदर मैंने आपको देखो यही एग्जांपल दिया है, अमेजन के जो फॉरेस्ट हैं ब्राज़ील के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर हमने फॉरेस्ट देखे, पिछले दो सालों में बहुत बड़े बड़े यहाँ पर आग के इंसिडेंसेस देखने को मिले हैं। ऑस्ट्रेलिया के अंदर एक भयानक आग लगी थी, आपको याद होगा।
ठीक है, ये यहाँ पे डिस्कस किया गया। देन बात करें India के अंदर, India के अंदर जो फॉरेस्ट फायर है वो बहुत कॉमन इंसिडेंट है, खासकर मार्च और अप्रैल के बीच में ज़्यादातर यहाँ पर ये इंसिडेंसेस देखने को मिलते हैं। इस समय सूखा पड़ जाता है एरिया, ठीक है, यहाँ पे सूखी लकड़ी मिलती है, पत्ते यहाँ पे सूखे सूखे हो जाते हैं, ठीक है, जो घास है वो काफ़ी हद तक सूखी हो जाती है, तो हली हल्की से जो चिंगारी है वो भी यहाँ पर आग लगा सकती है फॉरेस्ट के अंदर में। उत्तराखंड के अंदर यहाँ पे हम लोग देख पाते हैं सॉइल का मॉइस्चर बहुत कम हो जाता है, मतलब जो मिट्टी है उसके अंदर नमी बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। इसकी वजह से उत्तराखंड के अंदर बहुत ज़्यादा हम लोग देख पाते हैं इंसिडेंसेस ये फॉरेस्ट फायर के देखने को मिलते हैं। और फिर उसके बाद ज़्यादातर फॉरेस्ट फायर यहाँ पे मैन मेड ही देखने को मिलते हैं। उसके पीछे कई सारे कारण हो जाते हैं, जैसे मैंने आपको बताया सिगरेट पी ली या फिर यहाँ पर कुछ और भी बहुत सारे ऐसे इंसिडेंसेस होते हैं, ठीक है, जहाँ जिसकी वजह से यहाँ पर आग लगती हुई नज़र आती है। उसके बाद दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आखिरकार ये जो आग लग रही है इससे इसका इंपैक्ट क्या पड़ेगा? ऑब्वियस सी बात है इसका उल्टा इंपैक्ट पड़ेगा, नेचर के अगेंस्ट में चीज़ें जा रही हैं तो इसका एक उल्टा इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आएगा। सबसे पहली बात यहाँ पे जो ये फॉरेस्ट फायर है इससे क्या होगा, जो जंगल है उसको सबसे बड़ा नुकसान होगा। वहाँ की मिट्टी, वहाँ के पेड़ों की ग्रोथ, वहाँ का वेजिटेशन, वहाँ के पेड़ पौधे, वहाँ के जानवर, उनको सबसे बड़ा नुकसान यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे मेंशन किया गया भाई वो सब कुछ आग लग गई, उसके बाद यहाँ पे सिर्फ राख बचा है और फिर वो जो एरिया है ना, वो जो ज़मीन, वो बंजर सी ज़मीन बन जाती है, उसके ऊपर फिर ज़्यादा कोई प्रोडक्शन देखने को मिलती नहीं है, वहाँ पे कोई ज़्यादा ग्रोथ हो नहीं पाती है। ये यहाँ पर इसका एक दूसरा सबसे बड़ा कंसर्न। उसके बाद यहाँ पर ये जो फायर है ये जानवरों के हैबिटेट को डिस्ट्रॉय कर देता है। वहाँ पर जानवर रह रहे थे लेकिन जंगल में आग लगी जिसकी वजह से यहाँ पर जानवरों का घर भी नहीं बचा, ठीक है। फिर साथ साथ जो सॉइल की क्वालिटी है वो भी बहुत ज़्यादा बेकार हो जाती है, ये यहाँ पे मेंशन किया गया। देन उसके बाद जो जंगल के साइज़ है वो भी काफ़ी कम हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो ये पेड़ लंबे समय सर्वाइव कर रहे हैं उनकी जो ग्रोथ वगैरह है वो पूरी तरह से यहाँ पर अफेक्ट होती है। तो ये सारे कारण देखने को मिलते हैं फॉरेस्ट फायर के। अब क्वेश्चन ये है कि देखो जंगल का इंपॉर्टेंस हमारे जीवन के अंदर बहुत बड़ा है। जंगल का क्या इंपॉर्टेंस है ये सबको पता है कि हाँ भाई यहाँ पे पेड़ पौधे हैं और वो क्या कर रहा है, वो क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल करने की पूरी तरह से फोकस करता है। यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, कार्बन को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीज़ कर रहे हैं, लेकिन वो जो पेड़ पौधे हैं वो कार्बन को एब्जॉर्ब कर रहे हैं, हम लोग को ऑक्सीजन दे रहे हैं। तो ये तो सभी को यहाँ पर आ, मतलब बेसिक सी बात पता है। इनफैक्ट India के अंदर बात करें तो लगभग 1.70 लाख जो गाँव है यहाँ पे हमने देखा है कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे आपको एक तरीके से फॉरेस्ट वगैरह देखने को मिल जाते हैं। 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग बताया गया कि इतने एरिया में बहुत सारे फॉरेस्ट आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। बहुत सारे जो लोग हैं, करोड़ों लोग यहाँ पर डिपेंडेंट हैं इन जंगलों के ऊपर, ठीक है। वहाँ से बैम्बू, फॉडर, स्मॉल टिम्बर, इन सब का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि वाकई में कितना बुरा इम्पैक्ट इसका पड़ता हुआ नज़र आता है अगर यहाँ पे फॉरेस्ट बर्बाद होते हैं तो। उसके बाद काफ़ी सारे एफर्ट्स लगाए गए हैं फॉरेस्ट फायर को रोकने के लिए। 2004 से ही हमने जो फॉरेस्ट सर्वे ऑफ India है इसने डेवलप किया है फॉरेस्ट फायर अलर्ट सिस्टम। जो अभी जंगल में आग लगेगी तो हमारे पास एक अलर्ट सिस्टम आएगा, उसके बाद मतलब एक अलर्ट आएगा। उसके बाद यहाँ पर एक national action plan on forest fire देखने को मिलेगा, ठीक है। ये अलग अलग स्कीम्स यहाँ पर लेकर आई गई हैं जो कि फॉरेस्ट फायर को रोकने का काम करती हैं।
क्लियर हुआ? तो ये फॉरेस्ट फायर के बारे में इन्फॉर्मेशन आपको मिल चुकी है। उसके बाद ऊपर आते हैं, यहाँ पे आपको एक आर्टिकल देखने को मिल जाता है, ये वाला। यहाँ पे काफ़ी सारी बातें की गई हैं, इंपॉर्टेंट बातें हैं, वो सब मैं आपको कवर करवाऊंगा। जिससे मैंने बोला था पेज नंबर वन पर कोई भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है, बट यहाँ पर छोटी मोटी जो बातें हैं वो सब यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ। हुआ क्या, जो चीफ मिनिस्टर हैं अलग अलग स्टेट्स के, तो इन्होंने सैटरडे में एश्योर किया हमारे chief justice of India से एन वी रमन साहब से कि हम लोग क्या करेंगे, कोर्ट के इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काम करेंगे। देखो हुआ क्या है, कोर्ट के इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करने को लेकर पहले से बहुत ज़्यादा फोकस किया, फोकस दिया जा रहा है, बट यहाँ पे बोला जा रहा था हम लोग एक नेशनल जुडिशल इंफ्रास्ट्रक्चर अथॉरिटी को यहाँ पर सेटअप करेंगे। नेशनल जुडिशल इंफ्रास्ट्रक्चर अथॉरिटी को सेटअप किया जाएगा जो कि जुडिशरी की इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूवमेंट करेगा, हमारे कोर्ट्स के इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करेगा। लेकिन यहाँ पर अभी तक इसके ऊपर काम होना बाकी है। ये सबसे बड़ी चीज़ आपको देखने को मिल जाएगी। अगर हम लोग कोई चीज़ लेकर आए हैं तो उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए, उसको लागू नहीं कर पाए। क्लियर हुआ? तो पहला तो हम लोग ये इस आर्टिकल का पार्ट वन है और ये इस आर्टिकल का पार्ट टू है, दोनों जगह पर अलग-अलग बातें हो रही हैं। तो पहली बात तो मैंने पार्ट वन बताया कि हाँ जुडिशल इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में चर्चा की जा रही है। अब इसी को हम लोग थोड़ा सा और एनालाइज करें तो आपको ये भी जानना चाहिए तो प्रॉब्लम क्या क्या है जुडिशरी के अंदर, क्योंकि जब तक प्रॉब्लम नहीं पता होगी तब तक यहाँ पर क्या सोल्यूशन देखोगे, है ना। तो प्रॉब्लम्स के बारे में बात करते हैं। तो जुडिशरी के अंदर यहाँ पे काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हमको देखने को मिलती हैं। यहाँ पे मेंशन किया गया, अगर हम लोग कुछ फैक्ट्स के अकॉर्डिंग बात करें, टोटल यहाँ पर फैक्ट्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे देखा जाए तो मेंशन किया गया कि जितने भी हमारे पास जुडिशरी ऑफिसेस आपको देखने को मिलते हैं हमारे देश में, वो चौबीस हज़ार दो सौ अस्सी ऑफिस हैं, जिसमें से मतलब कि जो कंट्री के अंदर जो कोर्ट वगैरह आपको देखने को मिलते हैं, जिसमें से यहाँ पर आप देख पाओगे जो कोर्ट हॉल, जो हॉल होते हैं बेसिकली कोर्ट हॉल जो अवेलेबल हैं वो बीस हज़ार एक सौ तैंतालीस आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसमें से 620 हॉल को रेंट पर लिया गया है। मतलब ये हालात हैं कि 620 हॉल जो कोर्ट चल रहे हैं हमारे वो रेंट पे चल रहे हैं, ठीक है, ये आप लोग देख पाओगे यहाँ पे बताया गया। तो मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर ज़्यादा मजबूत आपको देखने को मिलेगा नहीं। उसके साथ साथ यहाँ पर मेंशन किया गया बहुत सारे कोर्ट कॉम्प्लेक्सेस आपको देखने को मिलेंगे जहाँ पर सेपरेट लेडीज़ टॉयलेट नहीं आपको देखने को मिलेगा। बहुत सारे कोर्ट कॉम्प्लेक्स ऐसे हैं जहाँ पर जेंट्स टॉयलेट भी नहीं है। उसके बाद मेंशन किया गया 32% कोर्ट रूम्स आपको सिर्फ और सिर्फ ऐसे देखने को मिलेंगे जहाँ पर अलग से रिकॉर्ड सिस्टम है, अदरवाइज़ रिकॉर्ड सिस्टम भी सारे कोर्ट्स के अंदर अवेलेबल नहीं है। उसके बाद यहाँ पे मेंशन किया गया सिर्फ 51% कोर्ट्स के अंदर आपको लाइब्रेरी देखने को मिलेगी, अदरवाइज़ बाकी कोर्ट्स के अंदर लाइब्रेरी भी नहीं है। और सिर्फ और सिर्फ 5% कोर्ट के पास ही बेसिक मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं, उसके अलावा किसी के पास मेडिकल फैसिलिटीज़ भी नहीं देखने को मिलती हैं। इनफैक्ट कोविड के बाद थोड़ी सी चीज़ें सुधरी हैं। कोविड के बाद यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर आप कह सकते हो ऑनलाइन का सिस्टम पहुँचा है। अदरवाइज़ कोविड से पहले यहाँ पर ऑनलाइन वगैरह जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग वगैरह होती है कोर्ट के अंदर, वो यहाँ पर सिस्टम भी यहाँ पे नहीं था, ठीक है। तो ये क्लियर हुआ। बाकी हम लोग बात करें तो हमने देखा कि यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम है। बाकी जुडिशरी के अंदर ह्यूमन पावर की भी काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है, ये भी मैं आपको साथ ही साथ बता देता हूँ। मतलब कि जो जजेस वगैरह हैं वो बहुत कम देखने को मिलते हैं। इनफैक्ट जो जुडिशल अपॉइंटमेंट जो प्रोसेस चलता है वो बहुत ज़्यादा डिले चलता है। मतलब कि आपको पता होगा कि हम लोग अपने जजेस को कैसे अपॉइंट करते हैं। जजेस को अपॉइंट किया जाता है कॉलेजियम सिस्टम से। कॉलेजियम सिस्टम जिसके अंदर हमारे एक चीफ जस्टिस ऑफ India हैं, बाकी चार सीनियर मोस्ट जजेस हैं, तो ये पांच जज मिलकर जजेस को अपॉइंट करते हैं। तो यहाँ पर ये बहुत धीरे धीरे काम कर रहे हैं, जिसकी वजह से जुडिशियल अपॉइंटमेंट प्रॉपर नहीं हो पाता है। और करंट टाइम पे जो जज और पॉपुलेशन रेशियो है वो बिल्कुल मैचेबल नहीं है, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर आपको देखने को मिलेगा। मतलब क्या है इसका मतलब यह है, जब हम लोग दूसरे कंट्रीज़ की बात करते हैं तो दूसरे कंट्रीज़ के अंदर 10 लाख लोगों के ऊपर 50 से 70 जज बैठे हैं जो कि उन 10 लाख लोगों के केसेस को देख लेंगे। बट India के अंदर वही 10 लाख लोगों के ऊपर सिर्फ और सिर्फ 20 जज आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पर कहीं ना कहीं प्रॉब्लमेटिक चीज़ें देखने को मिलती हैं, क्लियर हुआ। आगे यहाँ पर तो पार्ट वन हमने इस आर्टिकल कवर किया। पार्ट टू यहाँ पर क्या मेंशन करता है, हमारे चीफ जस्टिस ऑफ India ने बोला कि देखो देखो सुप्रीम कोर्ट की जो फुल बेंच है ये 2014 के अंदर इन्होंने जो Tamil Nadu का एक पिटीशन था उसको हम लोगों ने रिजेक्ट कर दिया। Tamil Nadu की एक प्ली थी उसको यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया। Tamil Nadu की प्ली यहाँ पर ये थी कि जो भी यहाँ पर मतलब इनका लोकल कोर्ट है वहाँ पर जो भी जुडिशल प्रोसीडिंग्स होंगी वो बेसिकली इनके रीजनल लैंग्वेज के अंदर होनी चाहिए। मतलब जो भी लोकल लैंग्वेज है उसके अंदर यहाँ पर ये मतलब जो भी प्रोसीडिंग्स वगैरह है वो होनी चाहिए। लेकिन इसको रिजेक्ट कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने बोला देखो अभी हमारे पास इतनी सारी टेक्नोलॉजी नहीं है, सिस्टम नहीं है कि हम लोग यहाँ पर लोकल लैंग्वेजेस को हर जगह पर लेकर आएँ, हर लोकल लोड के लिए, लोकल कोर्ट के लिए लोकल लैंग्वेज को हम लोग अप्रूव कर पाएँ, ठीक है। तो इसी वजह से English को यहाँ पर एक मैंडेटरी लैंग्वेज रखा गया है। English यहाँ पर सही रहेगी सभी के लिए। तो अभी लॉजिस्टिक सपोर्ट हमारे लिए एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। आने वाले टाइम पे हम लोग सोच सकते हैं इसके बारे में, कुछ अगर बदलाव करना होगा तो डेफिनेटली करेंगे, बट अभी के लिए हम लोग यहाँ पर ये लोकल लैंग्वेज को लागू नहीं कर सकते। अब कोर्ट के अंदर जो ये लैंग्वेज वाला मुद्दा है ये कहाँ पे मेंशन है, चलो मैं आपको बताता हूँ। ये आर्टिकल भी आपका पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें जो लैंग्वेज यूज़ की जाती है कोर्ट्स के अंदर में, वो बहुत लंबे समय से पहले आप देख पाओगे सेंचुरीज़, बहुत सौ साल यहाँ पर हो चुके हैं, ये लगातार शिफ्ट होता रहा है। पहले उर्दू से यहाँ पर पर्शियन की तरफ शिफ्ट हुआ, तो उर्दू से पर्शियन की तरफ शिफ्ट हुआ, फ़ारसी स्क्रिप्ट्स की तरफ शिफ्ट हुआ मुगल पीरियड के टाइम पे। तो कोर्ट के अंदर ये चेंजेस यहाँ पे लैंग्वेजेस के अंदर काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिले। फिर उसके बाद ब्रिटिशर्स ने क्या किया, जब यहाँ पर अंग्रेज आए तो उन्होंने यहाँ पर English को यहाँ पर एज अ ऑफिशियल लैंग्वेज लागू कर दिया कोर्ट्स के अंदर में। फिर देश को आज़ादी मिली। पोस्ट इंडिपेंडेंस के बाद में बात करें जो आर्टिकल 343 हमारे संविधान का, ये बेसिकली ऑफिशियल लैंग्वेज के बारे में बात करता है। तो यहाँ पे बोला गया जो ऑफिशियल लैंग्वेज है बेसिकली वो यहाँ पर हिंदी होनी चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर हिंदी के साथ साथ आप देख पाओगे इंग्लिश लैंग्वेज को भी मैंडेटरी कर दिया गया था कि जो ये इंग्लिश लैंग्वेज है ये कंटिन्यू यहाँ पर एक ऑफिशियल पर्पसेस के लिए यहाँ पर यूज़ करने जाने वाली लैंग्वेज देखने को मिलेगी। मतलब कोर्ट के जितने भी मामले होंगे वो इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर भी यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर ये जो बातें हैं लैंग्वेज को लेकर, ये कौन-कौन से आर्टिकल में मेंशनड है, तो आर्टिकल 348 A, sorry 348 clause 1 sub clause A जो आपको आर्टिकल देखने को मिलेगा, ये बात करता है कि देखो जब तक पार्लियामेंट की साइड से कोई बात ना आए तब तक यहाँ पर जितने भी प्रोसीडिंग सुप्रीम कोर्ट और सभी हाई कोर्ट के अंदर होंगी वो सब इंग्लिश के अंदर होंगी। तो सारी प्रोसीडिंग्स यहाँ पर इंग्लिश के अंदर कंडक्ट की जाएंगी, क्योंकि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के अंदर अलग-अलग जगह से आपको जजेस देखने को मिल जाएंगे, तो उन सभी के लिए एक कॉमन लैंग्वेज इंग्लिश ही रहेगी, अदरवाइज़ यहाँ पर जो रीजनल लैंग्वेज है वहाँ पे इंप्लीमेंट नहीं होगी। इस वजह से इंग्लिश को मैंडेटरी कर दिया गया। उसके बाद आर्टिकल 348 क्लॉज 2 के अंदर जब आप लोग देख पाते हो तो यहाँ पर भी बातें मेंशन की गई हैं। मान लो किसी राज्य की अगर हम लोग बात करें तो गवर्नर जो भी है उस स्टेट का, अगर वो गवर्नर एक प्रीवियस अप्रूवल लेता है प्रेसिडेंट से और प्रीवियस अप्रूवल के माध्यम से यहाँ पर चीज़ें हो जाती हैं सही, तो उसके बाद यहाँ पर वो कोर्ट के अंदर लोकल लैंग्वेज को लागू कर सकता है, दूसरी लैंग्वेज को या हिंदी का यूज़ को यहाँ पे अप्रूव कर सकता है। बट यहाँ पर पहले क्या करना होगा, एक प्रीवियस कंसेंट लेना होगा गवर्नर को प्रेसिडेंट से, उसके बाद ही यहाँ पर वो हिंदी को या दूसरी लैंग्वेज को यहाँ पे ऑथोराइज़ कर पाएगा। ये यहाँ पे मेंशन किया गया, ठीक है, हाई कोर्ट्स के अंदर में। लेकिन आज के टाइम पर आप देख पाओगे उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश, इनके पास ऑलरेडी यहाँ पर इनको ऑथराइजेशन मिल चुका है। ये लोग हिंदी का इस्तेमाल करते हैं अपने कोर्ट्स के अंदर, हाई कोर्ट्स के अंदर, ये आपको पता होगा। Tamil Nadu भी इस चीज़ को लेकर काम कर रहा है, बट Tamil Nadu को अभी यहाँ पर ये अप्रूवल नहीं मिला है, ये हम लोगों ने आर्टिकल के अंदर ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। लेकिन यहाँ पे मेंशन किया गया, मान लो किसी हाई कोर्ट के अंदर लोकल लैंग्वेज को दी जा रही है कि भाई आप लोकल लैंग्वेज का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन हिंदी का या लोकल लैंग्वेज का जो भी इस्तेमाल कर रहे हो, मतलब हिंदी का इस्तेमाल कर सकते हो, तो इसके साथ साथ जो जजमेंट, डिग्री, ऑर्डर वगैरह जो भी पास होता है वो आपको इंग्लिश में ही जारी करना पड़ेगा, इंग्लिश में भी डिलीवर करना होगा, ये यहाँ पे मेंशन किया गया, ठीक है। तो जो जजमेंट्स वगैरह हैं वो सब आपको इंग्लिश में भी लाने होंगे, इंग्लिश में भी आपको उसको डिलीवर करना होगा, ठीक है, ताकि यहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी आराम से आगे फॉलो की जा सकें। क्लियर हुआ? तो ये कोर्ट्स को लेकर बातचीत हो गई, लैंग्वेजेस को लेकर। उसके बाद इसके बगल में ही आपको एक आर्टिकल देखने को मिलेगा। यहाँ पे बात की गई है हीट वेव के बारे में। तो हीट वेव के बारे में हमने कल ही पढ़ा था, आपको इसके बारे में आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले इस वाले आर्टिकल को देख लेते हैं, ऊपर वाले आर्टिकल को। यहाँ पे बातचीत की गई है ऑटिज़म सपोर्ट के बारे में। देखो ये जो ऑटिज़म सपोर्ट नेटवर्क है ये यहाँ पर मदद करेगा काफ़ी सारे बच्चों की जिनको एक केयर की ज़रूरत है, एक स्पेशल केयर की ज़रूरत है। तो India के अंदर खासकर गांव वाले एरिया के अंदर ऑटिज़म वाले केसेस बहुत सारे आपको देखने को मिल जाएंगे। पहली चीज़ तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ ये ऑटिज़म होता क्या है, और उससे पहले ये भी याद रखना, ऑटिज़म अभी पिछले महीने चर्चा में था, आज तो एक मई हो गई है। इससे पहले जो अप्रैल का महीना था उसमें सेकेंड अप्रैल को हम लोग वर्ल्ड ऑटिज़म अवेयरनेस डे मनाते हैं, ठीक है। यानी कि आप कह सकते हो कि ऑटिज़म के प्रति एक जागरूकता फैलाने के लिए एक दिन को मनाया जाता है कि भाई ऑटिज़म एक खतरनाक सिचुएशन है। होता क्या है यहाँ पर जो बच्चा है वो काफ़ी सारी प्रॉब्लम से सफ़र करता है। सबसे पहली चीज़ बच्चे की जो कम्युनिकेशन स्किल्स होती हैं, सोशल स्किल्स होती हैं, वो बहुत ज़्यादा पुअर होती हैं। प्लस बच्चा आई कॉन्टैक्ट प्रॉपर नहीं कर पाता, ओवर रिएक्शन करता है, उसके बाद यहाँ पे अपने दोस्त नहीं बना पाता, ठीक है। तो ये सारे ऑटिज़म के अंदर देखने को मिलता है। वो बच्चा प्रॉपरली यहाँ पर अपनी भाषा नहीं बोल पाता है, ठीक है, भीड़ से अलग रहना चाहता है, आईक्यू लेवल उसका बहुत ज़्यादा डाउन होता है, है ना, ठीक है, या फिर नींद वगैरह ना आना, ये सारे केसेस आपको ऑटिज़म के अंदर देखने को मिलते हैं। तो ये जो ऑटिज़म वाला केसेस है, इसी को लेकर हमने देखा कि बहुत सारे बच्चे सफ़र करते हैं इस ऑटिज़म से। तो इसी के प्रति यहाँ पर एक जागरूकता फैलाने के लिए एक ऑटिज़म सपोर्ट नेटवर्क यहाँ पर चलाया जा रहा है, जो Tata power community development trust है। इन्होंने पार्टनरशिप करा है किसके साथ में, the centre for autism other disabilities rehabilitation and research education के साथ में। अब इनके साथ में पार्टनरशिप करने के बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, एक ऑटिज़म सपोर्ट नेटवर्क को करेंगे लॉन्च। यहाँ पे जो ऑटिज़म से सफ़र करते हुए बच्चे हैं उनको केयर और सपोर्ट दिया जाएगा, उनको यहाँ पर समझाया जाएगा चीज़ों को, स्किल्स प्रोवाइड करवाई जाएंगी, ठीक है। क्योंकि अगर ऑटिज़म को स्टार्टिंग में ही अगर ट्रीट कर लिया जाए तो डेफिनेटली यहाँ पर बच्चा इस चीज़ से बाहर निकल जाता है, अदरवाइज़ यहाँ पर ऑटिज़म उसको आगे आने वाले समय पर काफ़ी परेशान करने लगता है। क्लियर हुआ? उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में बात करेंगे हीट वेव्स के बारे में। यहाँ पर W M O, W M O को स्टेटमेंट निकल कर आया है, जो हीट वेव है वो अपने समय से पहले स्टार्ट हो चुकी हैं और बहुत ज़्यादा खतरनाक तरीके से आपको हीट वेव चलती हुई नजर आएंगी। कल मैंने आप लोगों को बताया था कि अभी तक हम लोग चार हीट वेव को देख चुके हैं। हीट वेव क्या होता है इसको समझाने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो डब्ल्यू एम ओ है ये क्या है, यह है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, जो कि दुनिया भर के मौसम को लेकर काम करते हैं। इन्होंने बताया कि भाई यहाँ पर समय से पहले हीट वेव देखने को मिल रहा है इंडिया पाकिस्तान के अंदर। ये कहीं ना कहीं रिलेटेड है क्लाइमेट चेंज से। क्लाइमेट चेंज एक बहुत बड़ा रोल निभा रहा है इसके अंदर, मतलब कि जो लगातार गर्मी बढ़ रही है, ठीक है, पोल्यूशन बढ़ रहा है, इसकी वजह से आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा हीट वेव भी आया हुआ है। और हीट वेव का जो इम्पैक्ट है वो बहुत खतरनाक है, हर चीज़ के ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है इसका, एग्रीकल्चर, वाटर, एनर्जी सप्लाई के ऊपर, लेकिन ये इनफ नहीं है। मैं आपको सही से समझाता हूँ कि आखिरकार क्या-क्या होता है और हीट वेव क्या होता है। ये प्रॉपर यहाँ पर डेफिनेशन आपको हीट वेव की नहीं देखने को मिलेगी, ठीक है, क्योंकि आर्टिकल हमारा G S paper one geography के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। हीट वेव की बात करें तो हीट वेव यहाँ पर एबनॉर्मली हाई टेम्परेचर देखने को मिलेगा। टेम्परेचर एकदम से यहाँ पर बढ़ जाता है, गर्मी बढ़ जाती है, नॉर्मल टेम्परेचर से थोड़ा सा ज़्यादा होता है, इसी वजह से इसको हम लोग हीट वेव बोलते हैं। देखो हीट वेव की प्रॉपर डेफिनेशन हमारे इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट आईएमडी ने बताई है। इन्होंने बताया मान लो एक जगह है, मान लो प्लेन एरिया जो है, प्लेन एरिया मान लो एक दिल्ली का एरिया है, दिल्ली में 40 डिग्री सेल्सियस नॉर्मल रहता है कि भाई इतना नॉर्मल है।
अगर 40 डिग्री सेल्सियस से 5 या 6 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा पड़ जाए, यानी 45, 46 या 47 डिग्री तक यहाँ पर अगर गर्मी पड़ रही है तो वो हीट वेव की कंडीशन है। मतलब नॉर्मल से 5-6 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा पड़ना वो हीट वेव की कंडीशन है। ये प्लेन एरिया की बात हो गई। अब बात करें पहाड़ी इलाके की, हिली एरिया की, तो हिली एरिया में जो नॉर्मल टेम्परेचर है वो 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास का है और 30 डिग्री सेल्सियस के ऊपर 5-6 डिग्री अगर बढ़ जाए, 5 से 6 डिग्री बढ़ जाए, यानी 35, 36, 37 डिग्री पहुंच जाए, तो वो वहाँ पर हीट वेव की कंडीशन कहलाती है, ठीक है। या फिर आप कह सकते हो इससे भी अगर और ऊपर हो जाता है तो वो सीवर हीट वेव की कंडीशन कहलाती है। वो बहुत खतरनाक कंडीशन होती है। सीवर मतलब बहुत खतरनाक तरीके से गर्मी भी, एक भीषण गर्मी पड़ रही है। क्लियर हुआ? तो हीट वेव के बारे में जाना। अब क्वेश्चन ये है हीट वेव का इम्पैक्ट क्या होता है, इसको बताओ। सबसे पहला इम्पैक्ट मोर्टेलिटी रेट बढ़ता है। मतलब कि अगर हम लोग देखें जो हमारा आईपीसीसी है, इंटर गवर्नमेंटल पैनल और क्लाइमेट चेंज, इन्होंने अपने एआरसी की सेकंड रिपोर्ट के अंदर बताया कि अगर गर्मी ज़्यादा पड़ती है, हीट एक्सट्रीम्स जो हैं, हीट वेव जो हैं, ये यहाँ पर एक कारण बन जाता है इंसान की जान का, ठीक है। मतलब कि ह्यूमन की डेथ भी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। प्लस इस बढ़ती हुई गर्मी की वजह से काफ़ी सारी बीमारियाँ बढ़ती हैं, जैसे डायबिटीज़, उसके बाद रेस्पिरेटरी डिजीज़ बढ़ती हैं और मेंटल हेल्थ चैलेंजेस भी काफ़ी बढ़ जाते हैं। तो सबसे पहला यहाँ पर इम्पैक्ट यह हुआ। दूसरा इम्पैक्ट यहाँ पर फसल के अंदर काफ़ी डैमेज देखने को मिलता है, ठीक है। हीट वेव की वजह से जो हमारी फसलें हैं वो काफ़ी हद तक डैमेज हो जाती हैं, बर्बाद हो जाती हैं। ऑब्वियस सी बात है हमारी फसल डैमेज हो जाएगी तो इसकी वजह से यहाँ पर क्या होगा, फूड का प्रोडक्शन नहीं हो पाएगा। तो तीसरा जो पॉइंट है वो यही है। अब फसल डैमेज हो गई तो प्रॉपर फूड का प्रोडक्शन नहीं हुआ, प्राइसेस बढ़ जाएंगे, इन्फ्लेशन वाली कंडीशन आ जाएगी और साथ साथ यहाँ पे जो हमारे फार्मर्स हैं उनकी इनकम जनरेट नहीं हो पाएगी, वो यहाँ पर काफ़ी सफ़र करेंगे, ठीक है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर देखने को मिल जाती है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे जो मिलियंस ऑफ फार्मर्स हैं, कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं, इनकी इनकम यहाँ पर चली जाती है इस हीट वेव की कंडीशन में, क्योंकि यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा गर्म एरिया मान लिया जाता है काम करने के लिए, क्योंकि जो हीट वेव की कंडीशन है जब इतनी गर्मी हो जाएगी तो इंसान प्रॉपरली काम नहीं कर पाता है। तो उस कंडीशन में आप देख पाओगे इन लोगों की इनकम के अंदर काफ़ी बड़ा लॉस देखने को मिलता है। उसके बाद एक सबसे बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है हीट वेव का, वो है वाइल्ड लाइफ और ड्राफ्ट, मतलब कि यहाँ पर जंगलों के अंदर आग लगना और साथ ही साथ यहाँ पर सूखा पड़ जाना, जैसे मैंने अभी आपको फॉरेस्ट फायर के अंदर ये सारी बातें बताई थी, ठीक है। तो ये चीज़ें भी यहाँ पर हीट वेव को लेकर देखने को मिल जाती हैं। क्लियर हुआ? तो ये कुछ आर्टिकल हो गए। उसके बाद चलते हैं अगले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आता है पेज नंबर टेन के ऊपर, दैट इज़ वर्ल्ड सेक्शन. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। तो दुनियादारी वाले पेज ये बिल्कुल बेकार आ रहा है, काफ़ी लंबे समय से कोई भी नई खबर नहीं आ रही है। यहाँ पे अगेन वही रशिया यूक्रेन के डिस्प्यूट के बारे में चर्चा की जा रही है। रशिया ने खार्किव और ईस्टर्न दोनबास को स्ट्राइक किया है वापस से। तो यहाँ मतलब कि कोई भी नई न्यूज़ नहीं है, तो आप लोग इनको स्किप कर सकते हो, ठीक है। बाकी हम लोग जैसे कि संडे है, संडे में साइंस एंड टेक का पेपर आता है, तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पर्सपेक्टिव से आज का जो डिस्कशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने थंबनेल देखा होगा कि मोबाइल फ़ोन की वजह से यहाँ पर ब्रेन कैंसर, ब्रेन को लेकर कितने सारे डैमेजेस देखने को मिलते हैं, वो बिल्कुल सही बात है। लेकिन उसी को लेकर एक आर्टिकल भी आज आपको देखने को मिल जाता है। पहले आर्टिकल तो यहाँ पर आप देख पाओगे कोविड को लेकर चर्चा करता है, तो अगेन ये हमारे लिए खास नहीं है।
ओमिक्रॉन वेरिएंट और इन सब वेरिएंट के बारे में चर्चा की जा रही है। एक आर्टिकल हम यहाँ पर साइंस एंड टेक में डिस्कस करेंगे ये वाला। फिर उसके बाद एक आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा क्लाइमेट चेंज की वजह से जो नया इन्फेक्शन उसका रिस्क बढ़ रहा है। फिर एक आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा। तो आज के साइंस एंड टेक के पेज पर आपको दो तीन इंपॉर्टेंट आर्टिकल देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। बाकी यहाँ पर कोरोना वायरस के बारे में चर्चा की जा रही है, जैसा आप लोग यहाँ पर ये देख पा रहे होंगे और उसका ऊपर वाला देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो पहले चलो हम लोग इसी वाले आर्टिकल को कवर करते हैं। और आपको पता होगा थंबनेल मेरा काफ़ी डिफरेंट रहता है डेली बेसिस पर, मतलब कि हम लोग एक अलग से टॉपिक लेते हैं। तो मैंने ये टॉपिक बहुत पहले उठा लिया था, मतलब कल मैं ये टॉपिक ही ले रहा था कि भाई मोबाइल फ़ोन कैसे क्या डैमेजेस हो रहे हैं। और मैंने देखा जब मैंने मॉर्निंग में न्यूज़पेपर को ओपन किया तो मैंने देखा कि यही आर्टिकल आज आया भी है साइंस एंड टेक पर। उन्होंने कहा इससे बढ़िया क्या बात है, ठीक है। तो मैंने मतलब जो आर्टिकल लगा रखा था पूरा का पूरा हिंदी में वो आर्टिकल ले रखा था, क्योंकि काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट खबरें हैं। तो आप कह सकते हो जो थंबनेल के ऊपर आर्टिकल आपको कवर करवाया जाता है वो काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट इशूज़ को भी मैं कवर करता रहता हूँ, ठीक है। चलो फिलहाल मैं आप लोगों को बताता हूँ हुआ क्या। एक रिसर्च हुई है और वो latest UK million world man sorry women study हुई है। और इसको लेकर यहाँ पर स्टडी के अंदर क्या क्या हुआ, सेलुलर फ़ोन यानी जो आपका मोबाइल फ़ोन है इसकी वजह से ब्रेन ट्यूमर हो जाता है। और ऐसे बहुत सारे साइंटिस्ट ऑलरेडी बोल चुके हैं कि मोबाइल फ़ोन का ज़्यादा यूज़ करना आपको ब्रेन ट्यूमर कर सकता है। लेकिन यहाँ पर जो रिसेंटली हमारे पास ये स्टडी आई है वो ये बोलती है कोई भी ऐसा लिंक नहीं है, आप मोबाइल फ़ोन यूज़ कर सकते हो, कोई भी ब्रेन ट्यूमर नहीं होगा, ऐसे यहाँ पर इनका कहना है। देखो इस समय ना मोबाइल फ़ोन को लेकर और चर्चा हो रही है क्योंकि फाइव जी के ऊपर आ रहे हैं, बहुत सारे केसेस लग रहे हैं यहाँ पर कि जो फाइव जी टेक्नोलॉजी है वो काफ़ी ख़तरनाक रहेगी इंसान के लिए, बहुत सारे रेडिएशंस यहाँ पर निकलेगा। लेकिन साइंटिस्ट बोलते हैं इतना भी यहाँ पर ख़तरनाक नहीं है। हालांकि आपको कुछ चीज़ें देखो ऑब्वियस सी बात है, मैं भी बोलता हूँ संभाल के चलनी चाहिए इस टेलीफोन यूजेज को लेकर, ठीक है, या मोबाइल फ़ोन के यूजेज को लेकर, क्योंकि अभी काफ़ी सारी स्टडीज़ होना बाकी भी है। बट अभी जो ये स्टडी हुई है वो यहाँ पर सिंपल सा बताती है कि ट्यूमर और यहाँ पे मोबाइल फ़ोन के यूजेज का कोई लिंक नहीं है। अब ये स्टडी कैसे होती है इस पूरे स्टडी के बारे में यहाँ से लेकर यहाँ तक बताया गया है। चलो मैं आप लोगों को थोड़ा सा हिंदी आर्टिकल के थ्रू बताता हूँ ताकि आप लोग चीज़ों को अच्छे से कैप्चर कर पाओ। तो यही थंबनेल आपके लिए लगाया गया था। अब यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल कवर किया गया ऑलरेडी। मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल और ब्रेन ट्यूमर के बीच में कोई नहीं संबंध, ये यहाँ पर ऑक्सफोर्ड की स्टडी ने बताया। और स्टडी क्या हुई है यहाँ पर इसको देखो, देखो आ, इन्होंने यहाँ पर मेंशन किया है। देखो ऑब्वियस ही बात है, बिल्कुल सही है कि आज के लाइफस्टाइल के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बन चुकी है वो हमारा मोबाइल फ़ोन बन चुका है। मोबाइल फ़ोन हर जगह पर चाहिए, ठीक है, खाना खाते वक्त मोबाइल फ़ोन चाहिए, हर जगह पर मोबाइल फ़ोन चाहिए, सोते वक्त मोबाइल फ़ोन चाहिए। और मोबाइल फ़ोन से यहाँ पर रेडिएशंस काफ़ी सारी निकलती हैं। और पहले यहाँ पे साइंटिस्ट बता चुके हैं जो ये रेडिएशंस निकलती हैं वो डायरेक्टली हमारे दिमाग को अफेक्ट करती हैं, डायरेक्टली दिमाग के ऊपर असर पड़ता है इस चीज़ का।
ये यहाँ पर ऑलरेडी आपको देखने को मिल जाएगा, है ना। लेकिन अब जो स्टडी हुई है वो यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड ने एक नई स्टडी करी है और उन्होंने यहाँ पर बताया कि जिसके ज़रिए देखो पिछले 20 सालों से जो यूके में लगभग 10 लाख महिलाएं हैं इनके हेल्थ के ऊपर नज़र रखी जा रही थी पिछले 20 साल से। ध्यान रखना, पिछले 20 साल से 10 लाख महिलाओं के ऊपर नज़र रखी जा रही थी और इनके ऊपर ध्यान रखा जा रहा था किस चीज़ को लेकर, यही इस आ, मतलब मोबाइल फ़ोन के यूजेज को लेकर। इस स्टडी में क्या पता लगाया गया, इसमें यहाँ पर पता ही चलता है कि जिन लोगों ने भी मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कभी नहीं किया, मतलब पिछले 10 साल के अंदर जो सॉरी पिछले 20 साल के अंदर जो 10 लाख महिलाओं को अच्छे से देखा जा रहा है, उनके ऊपर निगरानी रखी जा रही है, ठीक है, और चेक किया जा रहा है इस चीज़ को लेकर कि मोबाइल फ़ोन के यूज़ से क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो पिछले 20 साल में लगभग बहुत सारी जो महिलाएं हैं जिन्होंने मोबाइल फ़ोन का कभी भी इस्तेमाल नहीं किया और काफ़ी सारी महिलाएं जिन्होंने मोबाइल फ़ोन का खूब इस्तेमाल किया है, तो साइंटिस्ट का कहना यह है कि इनके बीच में कोई डिफरेंस नहीं देखने को मिला है। इसका मतलब साबित ये होता है कि जो मोबाइल चला रहा है या जो मोबाइल नहीं चला रहा है उनमें यहाँ पर ट्यूमर के कोई भी केस नहीं देखने को मिला। तो मतलब मोबाइल का ट्यूमर से कोई लिंक नहीं है। ट्यूमर होना होगा तो कोई और केसेस हैं, बट यहाँ पर मोबाइल का कोई लिंक नहीं है, ऐसा यहाँ पर साइंटिस्ट का कहना है। तो ये मैंने आपको बहुत ही सिंपल तरीके से बता दिया। यहाँ पे इसी चक्कर मैंने ये आर्टिकल भी लगा दिया था, यही आप देख पाओगे ये स्टडी के अंदर मेंशन किया गया। ये स्टडी 1996 से लेकर 2001 के बीच में यहाँ पे आप देख पाओगे एक लंबा 20 साल का गैप लिया गया, 1.3 मिलियन के ऊपर यहाँ पर ये चेकआउट किया गया। फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पर बाद में देखते हैं कि काफ़ी सारी जो विमेन हैं उनने फ़ोन का यूज़ किया, काफ़ी सारे विमेन ने फ़ोन का यूज़ नहीं किया, जिसमें से हमें पता लगाया गया कि भाई देखो इसमें ब्रेन ट्यूमर का कोई कनेक्शन नहीं है, आप लोग मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन रिसेंटली काफ़ी सारे साइंटिस्ट ऑलरेडी बता चुके हैं कि भाई यहाँ पे आपको ज़्यादा ओवरडोज तो वैसे भी नहीं करना है, क्योंकि अगेन ये आपको बुरी तरह से ही अफेक्ट करेगा। क्लियर हुआ। लेकिन अभी भी काफ़ी सारी रिसर्च होनी बाकी है कि जो ये फ़ोन है वायरलेस, जो आप लोग ब्लूटूथ वाले ईयरफोन्स यूज़ करते हो, देखो इससे भी काफ़ी सारी रेडिएशंस निकलती हैं। इसको मैं पहले भी कवर करवा चुका हूँ कि ब्लूटूथ वाले ईयरफोन्स वगैरह भी बहुत खतरनाक हो जाते हैं, लंबे समय तक इनको यूज़ नहीं करना चाहिए, ठीक है। थोड़ा बहुत यूज़ कर लिया सही है, उसके बाद यहाँ पर कहीं ना कहीं ब्रेन और हमारे ऑर्गन्स को डैमेज करना चालू करते हैं। इनफैक्ट जो सेल फ़ोन है, मोबाइल फ़ोन को हमेशा अपने से दूर रखो, ये कुछ यहाँ पर बेसिक सी बातें हैं। दूर रखने का मतलब यह है कि आप लोग सो रहे हो, ठीक है, सोते समय यहाँ पर अपने सर के ऊपर रख लेते हो मोबाइल फ़ोन, तो वो बहुत गलत है। सर के ऊपर बिल्कुल भी नहीं रखना है, आप लोग अपने से थोड़ा सा डिस्टेंस करके रखो, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी रेडिएशंस होती हैं जो कि एमिट होती हैं सेल फ़ोन से, जो कि डायरेक्टली यहाँ पे ब्रेन को अफेक्ट करती हैं, हमारी हेल्थ कंडीशंस को डायरेक्टली अफेक्ट करती हैं। तो सोच समझ के यहाँ पर चीज़ों को थोड़ा सा करा करो, ये यहाँ पे मेंशन किया गया। इनफैक्ट यहाँ पर जो ये रेडिएशंस है वो यहाँ पर एक हीटिंग पैदा करती है हमारे ब्रेन के अंदर में, और उससे यहाँ पर काफ़ी सारे हेल्थ इफेक्ट होते हुए नज़र आते हैं, और इस प्रकार के केसेस बहुत पहले भी हम लोगों ने देखे हैं। इनफैक्ट अगर मैं आप लोगों को बताऊं कि इसी ब्रेन हेल्थ कंडीशन की वजह से, सॉरी इसी टेल फ़ोन यूजेज की वजह से, फ़ोन यूज़ करने से क्या क्या सिचुएशन देखने को मिल सकती है। यहाँ पे बताया गया अगर आप लोग यहाँ पर फ़ोन का इस्तेमाल करो तो देखो इससे काफ़ी से रेडिएशन निकलती है। इसके लिए कुछ प्रो टिप्स बताई गई हैं कि आप लोग ये ये कर सकते हो। सबसे पहली बात, यहाँ पर जब आप लोग यूज़ नहीं कर रहे हो तो अपने फ़ोन को एयरप्लेन मोड पर रखो, जिससे यहाँ पे कोई रेडिएशन ना निकले। प्लस यहाँ पर जो कॉल्स वगैरह आ रही हैं तो यहाँ पे लंबे समय तक आप लोग फ़ोन कान पे लगाकर मत बात करो, मतलब घंटों घंटों तक लोग फ़ोन कान पे लगाकर बात कर लेते हैं, तो वो चीज़ें यहाँ पर सही नहीं होती हैं। ठीक है, इनफैक्ट अगर बात कर रहे हो तो एयरफोन का यूज़ कर सकते हो, फ़ोन को अपने कान से थोड़ा सा दूर रखो, ये हम लोग देख पाते हैं। उसके बाद यहाँ पर रात में अपने सर के ऊपर सेलफोन रखना बिल्कुल गलत रहता है। ये मैं ऑलरेडी इसके बारे में रिसेंटली जो आर्टिकल्स आए थे वो मैं आपको बता चुका हूँ। बाकी जो लोग आज के टाइम पर ब्लूटूथ एयरफोन्स वगैरह का यूज़ कर रहे हैं, ब्लूटूथ हेडफोन का यूज़ कर रहे हैं, इसमें से भी यहाँ पर रेडिएशंस वगैरह एमिट होती हैं, तो उसको भी अवॉइड कर पाओ, जितना अवॉइड कर पाओ उतना ज़्यादा बेहतर रहेगा। उसके बाद जो ये फ़ोन है इससे क्या क्या अफेक्ट होता है तो देख पाओगे इंसान के अंदर जो है ब्रेन के अंदर जो उसकी ब्रेन फंक्शनिंग है उसके अंदर काफ़ी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। उसके बाद मेमोरी लॉस जैसी प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। ठीक है, मेमोरी लॉस हो गया, हेडेक हो गया, इस प्रकार की प्रॉब्लम होती है। इनफैक्ट बहुत सारे केसेस देखने को मिले हैं कि ज़्यादा फ़ोन यूजेज की वजह से ब्रेन कैंसर तक यहाँ पर डेवलप हुआ है। उसके बाद यहाँ पर जो आई विजन है वो यहाँ पे काफ़ी कमज़ोर हो जाता है, ये मेजर सी बात है। इनफैक्ट यहाँ पर बॉडी के अंदर काफ़ी सारी कमियों के साथ साथ जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है ये काफ़ी बदल जाता है, क्योंकि बॉडी के अंदर मेटाबॉलिज्म यहाँ पर चेंज हो जाता है। बर्थ डिफेक्ट्स तक यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर काफ़ी बुरे इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, ये यहाँ पर मेंशन किया गया। और ख़ासकर आज के टाइम पर बच्चे घंटों घंटों तक मोबाइल लेकर बैठ जाते हैं, है ना, उसके बारे में आर्टिकल के अंदर बताया गया। देखो अगर हम लोग बात करें तो बच्चों को भी बुरी तरह से यहाँ पर मोबाइल इफेक्ट करता है। जो बच्चों का बोन मैरो होता है वो लगभग यहाँ पर 10 गुना ज़्यादा रेडिएशन को एब्जॉर्ब करता है किसी एडल्ट से। तो कोई बड़ा व्यक्ति फ़ोन चला रहा है तो उससे 10 गुना ज़्यादा बुरी तरह से अफेक्ट कर रहा है वो फ़ोन किसी दूसरे बच्चे को, छोटे बच्चे को। इनफैक्ट यहाँ पर अगर बच्चा 12 साल से कम है तो यहाँ पर वो फ़ोन का इस्तेमाल तो बिल्कुल उसे नहीं करना चाहिए, ये यहाँ पर मतलब फ़ोन वगैरह नहीं देना चाहिए या फिर उसको काफ़ी लिमिट करके रखना चाहिए। लेकिन आज के टाइम पर 12 साल से कम उम्र वाले बच्चे आप लोग देख पाओगे काफ़ी मतलब रेगुलर बेसिस पर फ़ोन का यूजेज यहाँ पर करते हैं। एक फ़ोन की आदत पड़ जाती है यार, है ना, तो फ़ोन की आदत के बाद तो फिर वो बच्चा उस फ़ोन के बिना वो कोई काम नहीं कर पाता, ऐसा देखने को मिलता है। <laughs> ऐसा मैंने देखा भी है। चलो उसके बाद आते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल के अंदर मेंशन किया गया क्लाइमेट चेंज के बारे में। देखो जो ये क्लाइमेट चेंज है इसकी वजह से यहाँ पर रिस्क आपको देखने को मिलेगा नए नए इन्फेक्शन का। मेंशन यहाँ पे ये किया गया, काफ़ी सारे साइंटिस्ट हैं जिन्होंने इसके ऊपर स्टडी करी और बताया भाई क्लाइमेट चेंज ना आने वाले टाइम के लिए बहुत ख़तरनाक हो सकता है। लगातार यहाँ पे जो गर्मी पड़ रही है इंक्रीज़ हो रही है, ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं और ही बहुत सारी एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स तो देखने को मिल रही है। एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स के साथ साथ अगर हम लोग बात करें तो बहुत सारी बीमारियां 2070 तक हम लोग देख सकते हैं। अभी तो हम लोग कोरोना का सामना कर रहे हैं, आने वाले टाइम पर और भी बहुत बड़ी बड़ी यहाँ पे प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती हैं, ऐसा यहाँ पर आर्टिकल के अंदर जो साइंटिस्ट है वो बोलते हैं। क्लाइमेट चेंज जो है वो लगभग हज़ारों नए वायरस पैदा कर देगा, हज़ारों नए वायरस फैला देगा 2070 तक, ऐसा यहाँ पर इनका कहना है। और यहाँ पर अगर हम लोग बात करें जो वायरस है ये इतने खतरनाक होंगे कि जानवरों से इंसान में जाने वाले हैं, ठीक है। और ये यहाँ पर बिल्कुल सच्चाई होने वाली है, ये यहाँ पर ये मेंशन करते हैं। उसका बताया कि ह्यूमन टू एनिमल और एनिमल टू ह्यूमन ये जो वायरसेस हैं वो करंट टाइम पर भी देखने को मिलते हैं। पिछले कुछ दस सालों में बात करें flu, H I V, Ebola, Covid nineteen भी देखने को मिल गया। एक से एक बड़े वायरस यहाँ पर देखने को मिले हैं अफ्रीका, एशिया कंट्रीज़ के अंदर में। रिसर्चर्स का कहना यह है कि भाई अगर हम लोग बात करें तो देखो रिसर्चर्स ने यहाँ पर पब्लिश करी है अपनी जितनी भी फाइंडिंग्स हैं वो 28 अप्रैल को एक जर्नल है नेचर, उसके अंदर ये सारी चीज़ें पब्लिश करी हैं। इन्होंने यहाँ पर मेंशन किया कि लगभग 3000 के आसपास जो मैमल स्पीशी हैं वो यहाँ पर माइग्रेट कर जाएंगी। प्लस यहाँ पे बहुत सारे वायरस आने वाले 50 सालों में देखने को मिलेंगे। प्लस यहाँ पे मेंशन किया गया अगर ये गर्मी 2 डिग्री सेल्सियस से ऐसी बढ़ती रहेगी तो डेफिनेटली यहाँ पर ये बीमारियाँ बढ़ती हुई नज़र आएंगी। प्लस यहाँ पर जो क्रॉस स्पीशी वायरस है वो भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। काफ़ी सारे जानवरों से बीमारियाँ निकल रही होंगी, ठीक है, और वो यहाँ पर बीमारियाँ इंसानों के अंदर जा रही होंगी, इंसानों से इंसानों में फैल रही होंगी, ठीक है। इस प्रकार की चीज़ें आप लोगों को नज़र आएंगी। हालांकि यहाँ पर जो ये जूनोसिस है, मतलब कि इंसानों में इंसानों से इंसान से इंसानों में फैलने वाली बीमारी, इसके ऊपर ज़्यादा कुछ बात की नहीं है यहाँ पे ऑथर्स ने। इन्होंने बोला हम लोग ज़्यादा बात करना चाहेंगे नहीं जूनोसिस के ऊपर, जो ये डिजीज़ यहाँ पे इन जानवरों से इंसानों में फैलती है और फिर इंसानों से इंसानों में फैलती है, इसके ऊपर ज़्यादा कुछ बोलेंगे नहीं। लेकिन फिर भी यहाँ पर ये केसेस भी आने वाले टाइम पर और ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं, ऐसा यहाँ पर ऑथर मेंशन करते हैं, ठीक है। तो इन्होंने डायरेक्टली यहाँ पर एक ही चीज़ बताई है, क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट आने वाले टाइम पर बीमारियों के तौर पर अगर हम लोग बात करें तो काफ़ी सारी बीमारियों को पैदा करता हुआ ये नज़र आएगा। क्लियर हुआ। बाकी सारे अब आप देख पाओगे आगे जो है अलग अलग ऑथर के बारे में मेंशन किया गया, अलग अलग ऑथर ने क्या क्या बोला है, क्या क्या कहाँ कहाँ पर लिखा है, उसके बारे में चीज़ें मेंशन की गई हैं, तो वो पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ से यहाँ तक ये आर्टिकल है, इतना मैंने आप लोगों को यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। क्लियर हुआ। फिर उसके बाद यहाँ पे एक आर्टिकल ये देखने को मिल जाएगा, एक कंपनी है जो कि क्या कर रही है, जेनेटिकली मॉडिफाइड पिग्स को यहाँ पर दिया जाएगा ताकि जेनेटिकली मॉडिफाइड पिग्स का जो ऑर्गन्स हैं उसको हम लोग इस्तेमाल कर सकें, इंसानों के अंदर डाल सकें। देखो होता क्या है, ये जो कंपनी है ये बॉडी में से शुगर मॉलिक्यूल अल्फा गैल को रिमूव कर देगी, जिससे यहाँ पर क्या होगा, पिग का ऑर्गन बिल्कुल सही हो जाएगा। मतलब कि देखो होता क्या है इंसानों के अंदर, अगर चलो मैं आप लोगों को एक पिक्चर के थ्रू समझाता हूँ। एक पिक्चर मैंने यहाँ पर यूज़ कर रखा है, आपको याद होगा फेब्रवरी के मंथ का एक आर्टिकल, एक पिग के हार्ट का जो भी यहाँ पर ट्रांसप्लांटेशन है वो हुआ था, यानी कि एक ह्यूमन के अंदर में, में लगभग सत्ताईस साल, सत्तावन साल, फिफ्टी सेवन ईयर का यहाँ पर एक व्यक्ति थे जिनके अंदर जो है सुअर का एक हार्ट लगा दिया गया था, सुअर का हार्ट ट्रांसप्लांट किया गया था। हालांकि यहाँ पर इन व्यक्ति की डेथ हो चुकी है, आपको इसके बारे में मालूम होगा। लेकिन बात करते हैं ये जो पिग्स हैं, पिग्स के जो ऑर्गन है वो काफ़ी सिमिलर होते हैं। पिग्स के ऑर्गन हम लोग ट्रांसप्लांट कर सकते हैं इंसानों के अंदर में। आप देख पाओगे ये वाला पिक्चर, ये वाला पिक्चर काफ़ी इंटरेस्टिंग सा है, इसमें आप काफ़ी चीज़ें समझ पाओगे। यहाँ पर आप देख पाओगे ये जो बराबर में ये वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा है, ये वाला, ठीक है, इधर आप देख पाओगे ये ह्यूमन के ऑर्गन्स हैं और इधर पिग के ऑर्गन्स हैं। ह्यूमन का हार्ट और पिग का हार्ट काफ़ी सिमिलर है, दोनों की किडनी काफ़ी सिमिलर है, लिवर सिमिलर है और लंग्स काफ़ी सिमिलर हैं। इसी वजह से बोला जाता है यहाँ पर कि जो ये पिग्स हैं इनके जो ऑर्गन्स हैं वो काफ़ी सूटेबल होते हैं, इनका इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं ह्यूमंस के अंदर में। बट होता क्या है, जब हम लोग ट्रांसप्लांटेशन करते हैं तो इसमें काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो इसी की वजह से क्या होता है, इन पिग के अंदर जेनेटिकली मॉडिफिकेशन करना होता है। जेनेटिकली मॉडिफिकेशन का मतलब है कि इनके अंदर जो जीन है उनके अंदर चेंजेस करने होते हैं, ठीक है। वो चेंजेस करने के बाद ही हम लोग यहाँ पर उसका पिग का जो ऑर्गन है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मेंशन किया गया, जैसे यहाँ पर हम लोग कोई जेनेटिकली मॉडिफिकेशन करेंगे जिसमें से शुगर मॉलिक्यूल होता है अल्फा गैल, उसको रिमूव कर देंगे, नहीं तो फिर इससे यहाँ पर क्या होता है पिग का ऑर्गन सही से काम नहीं करेगा, तो ये यहाँ पर मेंशन किया गया। क्लियर हुआ? तो बेसिकली यहाँ पर ये आप लोग देख पाओगे पिग के ऑर्गन को यूज़ करने के लिए हम लोग जेनेटिकली मॉडिफिकेशन का जो कॉन्सेप्ट है वो इसके अंदर यूज़ करते हुए नजर आते हैं। क्लियर हुआ? तो ये यहाँ पर कुछ आर्टिकल्स थे, ये हमारे साइंस एंड टेक के आर्टिकल्स कवर हुए, ये हमने कवर कर लिया। उसके बाद एक आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा, यहाँ पे मेंशन किया गया कि भाई आज के टाइम पर ग्रॉस ग्रीन वायलेशंस काफ़ी सारे देखने को मिल रहा है। मतलब यहाँ पर क्या है, सुंदरबन के अंदर हम लोग देख पा रहे हैं काफ़ी सारा कंस्ट्रक्शन चल रहा है। एक रीसेंट ऑडिट रिपोर्ट है हमारे सीएजी की, कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल की, इन्होंने पॉइंट आउट किया, इन्होंने बताया भाई इलीगल कंस्ट्रक्शन चल रहा है और जिसकी वजह से आप लोग कह सकते हो कि बहुत सारा एनवायरनमेंट का वॉयलेशन हो रहा है, एनवायरनमेंट लॉस का वॉयलेशन हो रहा है और ख़ासकर ये सुंदरबंस के अंदर आपको देखने को मिलेगा, साथ ही साथ ईस्ट कोलकाता वेटलैंड्स पर आपको देखने को मिलेगा। और इलीगल कंस्ट्रक्शन काफ़ी लंबे समय पहले से चलता हुआ आ रहा है और लगातार बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से हम लोग देख पाएंगे हमारे एनवायरमेंटल को, सॉरी एनवायरनमेंट को काफ़ी बड़ा डैमेज यहाँ पर देखने को मिल सकता है। उसके बाद यहाँ पर यह रिपोर्ट है वो ये बताती है, जिसने पिछले सप्ताह ही यहाँ पे पब्लिक के अंदर काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन रख दी है। इसने यहाँ पे बताया कि भाई बहुत बड़ी ज़मीन है जिसके अंदर यहाँ पे इलीगल तरीके से काफ़ी सारा कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है और ये जो कंस्ट्रक्शन के केसेस हैं ये बहुत लंबे समय से निकल कर आ रहे हैं। इलीगल तरीके से यहाँ पर 2007 से ही यहाँ पर काफ़ी सारे कंस्ट्रक्शन देखने को मिलेंगे, काफ़ी सारा एनवायरमेंटल वायलेशन हुआ है, ये यहाँ पर मेंशन करते हैं। तो सुंदरबन के अंदर ये सब चीज़ें हो रही हैं।
वही रिपोर्ट यहाँ पर आई है। अब सुंदरबन यहाँ पर क्या है, चलो इसके बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। सुंदरबन वाला रीजन आप लोगों को देखने को मिल जाता है कहाँ पर, बे ऑफ बंगाल वाले रीजन में। तो एक बहुत बड़ा मैंग्रोव फॉरेस्ट वाला एरिया आपको ये देखने को मिलता है बे ऑफ बंगाल के कोस्टल रीजन के अंदर, इंडिया बांग्लादेश के बीच वाला जो एरिया आपको देखने को मिलेगा वहीं पर है। उसके बाद यहाँ पे दुनिया के सबसे बड़े मैंग्रोव फॉरेस्ट आपको सुंदरबन में देखने को मिलते हैं। सुंदरबन नेशनल पार्क भी आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा, जिसको एस्टेब्लिश किया गया था 1984 में। उससे पहले यहाँ पर सुंदरबन टाइगर रिजर्व को क्रिएट किया गया था 1973 के अंदर में। और साथ ही साथ जो सुंदरबन वाला एरिया है, ठीक है, इसको डेजिग्नेशन मिला हुआ है सुंदरबन नेशनल पार्क को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का डेजिग्नेशन मिला है 1987 के अंदर में। सुंदरबन को बायोस्फीयर रिजर्व का भी डेजिग्नेशन मिला है यूनेस्को के थ्रू 2001 के अंदर में। सुंदरबन जो वेटलैंड है, ठीक है, ये आप लोग यहाँ पर ध्यान रख सकते हो, एक इंपॉर्टेंट वेटलैंड है जो कि राम रामसर कन्वेंशन के अंदर देखने को मिल जाएगा। सुंदरबन नेशनल पार्क यहाँ पे जाना जाता है अपने यहाँ पे पाए जाने वाले अलग अलग जानवर और पेड़ पौधों के थ्रू। जानवर की बात करें तो यहाँ पर 260 बर्ड स्पीशीज़ आपको देखने को मिल जाती हैं। उसके बाद यहाँ पर जैसे कि क्रोकोडाइल हो गया, royal Bengal tiger, water monitor lizard, उसके बाद Gangetic dolphin, olive ridley turtles, तो इस प्रकार के यहाँ पर जानवर पाए जाते हैं, ध्यान रखना। बाकी मैंग्रोव्स क्या है, तो मैंग्रोव वाला फॉरेस्ट सबसे बड़ा फॉरेस्ट यहाँ पे सुंदरबन में पाया जाता है। मैंग्रोव यहाँ पर एक प्लांट कम्युनिटी है जो कि आपको कोस्टल एरियाज में देखने को मिल जाती है, जहाँ पे काफ़ी सारा पानी भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद जो ये मैंग्रोव फॉरेस्ट है ये आपको ज़्यादातर वेस्ट बंगाल में देखने को मिलेगा। वेस्ट बंगाल में सबसे ज़्यादा मैंग्रोव्स देखने को मिलेंगे। उसके बाद गुजरात, अंडमान निकोबार आइलैंड्स पर आपको ये देखने को मिल जाते हैं। क्लियर हुआ? तो ये इन्फॉर्मेशन भी आपको मिल चुकी है। बाकी आर्टिकल्स मैं ऑलरेडी कवर करवा ही चुका हूँ। देन नेक्स्ट आर्टिकल पर चलते हैं। देन वन डे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से एक आर्टिकल आपको यहाँ पर ये देखने को मिल जाएगा। हमारे जनरल मनोज पांडे साहब हैं, इन्होंने सैटरडे में बेसिकली यहाँ पर इनको twenty ninth chief of army staff बना दिया गया है। तो आप लोग यहाँ पर ध्यान रख सकते हो, वन डे एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से पूछा जा सकता है। इसके नीचे एक आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक्ट्रेस है जैकलिन फर्नांडिस, यहाँ पर इनके जो एसेट्स वगैरह है वो सीज करे गए हैं एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के थ्रू, क्योंकि यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग वाली कनेक्शन देखने को मिला है। मनी लॉन्ड्रिंग क्या होता है, जहाँ पे ब्लैक मनी को वाइट मनी में कन्वर्ट कर दिया जाता है। तो यहाँ पर कुछ खास बात नहीं है इस आर्टिकल को लेकर, क्योंकि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट काफ़ी चर्चा में आता रहता है। रिसेंटली ईडी के बारे में काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मैंने कवर करवाई है और सारी इन्फॉर्मेशन मैंने टेलीग्राम पर पीडीएफ के फॉर्म में दी हुई है, ठीक है। तो आप लोग इसके बारे में ध्यान रख सकते हो, इस वजह से मैंने ज़्यादा फोकस किया नहीं है। उसके बाद एक आर्टिकल ये देखने को मिलेगा, यहाँ पे बात की है पोक्सो एक्ट के बारे में, यानी protection of children from sexual offences. तो हुआ क्या, अभी राजस्थान के अंदर में दो व्यक्तियों को क्या किया गया, डेथ सेंटेंस दिया गया, मौत की सज़ा सुनाई गई है इस पोक्सो एक्ट के थ्रू, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर उन्होंने क्या किया है, एक बच्ची का रेप किया है, ठीक है। तो पंद्रह साल की यहाँ पर ये बच्ची देखने को मिलेगी जिसका इन्होंने रेप किया। पता नहीं यार ये कैसे, मतलब ऐसी न्यूज़ इतना ज़्यादा दिमाग ख़राब करती है कि पूछो मत। तो यहाँ पर आप, आपको ये जो केस है ये rarest of the rare case देखने को मिल जाएगा, जिसके अंदर यहाँ पर इनको मौत की सज़ा दी गई है। इनफैक्ट यहाँ पर जो ये ट्राइबल गर्ल है इसको गैंग रेप किया गया, मर्डर कर दिया गया था इसका। एक जो बूंदी डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे फॉरेस्ट एरिया है वहाँ पर। ये तेईस दिसंबर 2021 की बात है। पुलिस ने यहाँ पर इस मुद्दे को 12 घंटे के अंदर सॉल्व कर दिया था। वैसे तो तीन लोगों को पकड़ा था, ठीक है, तीन लोगों को इंश्योर किया गया कि भाई यहाँ पर इन तीनों का कहीं ना कहीं हाथ है। इन तीनों में से यहाँ पर एक माइनर था, ठीक है, ये यहाँ पर बताया गया। तो अभी दो व्यक्तियों को फांसी की सज़ा दे दी गई है, उनके नाम वगैरह यहाँ पे मेंशन किए गए हैं, हमें उनसे कोई लेना देना भी नहीं है, ठीक है। तो ये पोक्सो एक्ट के अंदर इसका काम किया गया है। तो ये पोक्सो एक्ट क्या है, चलो मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। इसकी फुल फॉर्म है protection of children from sexual offences act 2012। ये जो पोक्सो एक्ट है इसको लाया गया था ताकि हम लोग बच्चों को बचा सकें, ठीक है, बच्चों को सेक्सुअल ऑफेंसेस से बचाया जा सके, सेक्सुअल असॉल्ट से बचाया जा सके, हैरासमेंट से, पोर्नोग्राफी से बचाया जा सके। अब बच्चे कौन है जिनकी उम्र यहाँ पर 18 से कम देखने को मिलेगी, ठीक है, तो उनका हम लोग इंश्योर करते हैं, जो एक्ट है वो इंश्योर करता है उनका एक हेल्दी लाइफ रहे, हेल्दी फिजिकल यहाँ पर लाइफ यहाँ पर देखने को मिले, सेक्सुअल अब्यूज़, पोर्नोग्राफी वगैरह से यहाँ पर इनको बचा सकें, ये यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलता है। और ख़ास बात यहाँ पर यह है इस एक्ट की, वो यह है कि मान लो यहाँ पर कोई केस निकल कर आता है तो उस केस को यहाँ पर एक साल के अंदर अंदर निपटाना होता है, ठीक है। अगर यहाँ पर कोई भी इस प्रकार का कोई केस निकल कर आता है तो क्लियर हुआ। तो यहाँ पर पोक्सो एक्ट के बारे में क्लियर हो गया। बाकी यहाँ पर कुछ आर्टिकल्स थे, ये हमने राइस मिल वाला आर्टिकल कवर कर ही लिया। और ये छोटे छोटे आर्टिकल हैं, ये जो कि रीजनल पेजेस हैं, ये रीजनल पेज वाले आर्टिकल हमारे काम के नहीं होते हैं, तो आप लोग इनको पूरी तरह से स्किप कर सकते हो। तो हमने साइंस एंड टेक का पोर्शन भी कवर कर लिया है। फिर उसके बाद यहाँ पे हमारा जो प्रीलिम्स का क्वेश्चन है वो क्या है, क्योंकि मैंने आपसे बोला था इसका आंसर मैं आप लोग को वीडियो के लास्ट में दे दूंगा। तो 2016 में एक क्वेश्चन पूछा गया था, मोंटेग चेल्म्सफोर्ड प्रपोजल्स किस चीज़ से रिलेटेड है, तो इसका करेक्ट आंसर आपको आंसर D देखने को मिल जाएगा। ये रिफॉर्म यहाँ पर एक तरीके से जो रिलेटेड है वो यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म से आपको रिलेटेड देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे बताया गया ये मतलब डायरेक्टली आपको ऑप्शन D देखने को मिल जाएगा, इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो इसी के साथ हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त करेंगे। ये सारे आर्टिकल्स हो गए, बाकी आपका यहाँ पर जो डेली मेंस आंसर राइटिंग हम लोग करते हैं, हाँ याद आ गया मुझे, वो डेली मेंस आंसर राइटिंग आज यहाँ पर आपको कोई क्वेश्चन नहीं देखने को मिलेगा क्योंकि आज संडे, आज आप लोग रेस्ट करो, ठीक है। आपने पूरे सप्ताह आंसर लिखा है, मंडे से लेकर सैटरडे तक रोज़ आपको एक क्वेश्चन मिला करता था, उसका आंसर आपने लिख के दिया है। बट अभी आज संडे में थोड़ा रेस्ट कर लो, कोई बात नहीं, आराम से। उसके बाद हम लोग मंडे से फिर से आंसर राइटिंग स्टार्ट करेंगे। तो संडे में थोड़ा सा हम लोग रेस्ट कर लिया करेंगे, गैप रख लिया करेंगे। बाकी आप लोग बता सकते हो संडे में भी आंसर राइटिंग करनी है तो आप अपना उसके हिसाब से कोई भी सजेशन दे सकते हो। ओके, नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।